आप हमारे देश में यदि किसी से पूछे hello brother can you please tell me what is the time right now तो वो टाइम बाद में बताया पड़ा ओह I am not your brother. लोगों ने पढ़ा, उन्होंने कहा यार आशुतोष बड़ा बदतमीज आदमी है। लेकिन स्वामी ने स्वीकार कर लिया, हाँ बम बनाए जाते हैं। उन्होंने कहा दिखाता हूँ चलो बम तुम्हें। जो बी एच यू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से भी पुराना विश्वविद्यालय है।
गौतम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर।
Thank you, thank you very much, बहुत धन्यवाद, धन्यवाद
बहुत अच्छा लग रहा है आपसे मिलके और काफ़ी चीज़ें अभी हमारा इस पॉडकास्ट को शुरू करने से पहले काफ़ी डिस्कशन हुआ जिसमें आपकी लाइफ के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला है।
जी।
तो अब थोड़ा सा जस्ट कॉन्टेक्स्ट बन जाए और पता लगे ऑडियंस को कि आपने ये जो जर्नी शुरू करी है और आज आप लाखों सब्सक्राइबर्स हैं आपके पास, बहुत अच्छी तरीके से लोग आपको पसंद कर रहे हैं, तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है, थोड़ा कॉन्टेक्स्ट बताइए।
हम्म। जी, पहले तो आपका और आपके दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे मौका दिया अपनी बात करने के लिए। जो आपने कॉन्टेक्स्ट वाला सवाल पूछा, इसमें मैं कुछ चीज़ें जो बताना चाहता हूँ और शायद ये अब तक मेरे व्यूअर्स को और मुझे देखने वालों को शायद नहीं पता होगी।
जी।
जब मैं पढ़ने शुरू किया, मैंने स्कूल जाना शुरू किया, तो फर्स्ट क्लास से लेकर के सेवन्थ क्लास तक मैं एक ऐसे स्कूल में पढ़ता था जो उस समय का टॉप टॉप रैंकिंग स्कूल्स में आता था।
हम्म। ठीक है।
इंग्लिश मीडियम प्योर इंग्लिश मीडियम.
अच्छा, इंग्लिश मीडियम, अच्छा।
अभी तो इंग्लिश मीडियम का बहुत क्रेज़ हो गया, लेकिन उस समय स्टार्ट ही हुआ था ये इंग्लिश मीडियम प्योर, जहाँ पर इंग्लिश बोली जाती है।
ठीक है।
तो अभी आप अनुमान लगाओ कि अभी मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन अभी कंप्लीट करी तो
ये कितने साल लगभग पहले की बात है? सेवेंथ क्लास, ठीक है, लगा लगा सकते हैं अभी दस साल के आसपास पहले की बात होगी।
हाँ, फर्स्ट क्लास से लेकर सेवन तक, हाँ लगभग।
ठीक है।
तो फर्स्ट में मेरा एडमिशन हुआ एक ऐसे स्कूल में जहाँ पर हिंदी बोलने पर जुर्माना लगता था, फाइन।
हम्म। ओ।
आप हिंदी में बात नहीं कर सकते, अंग्रेज़ी ही बोलनी पड़ेगी।
ओ। ओ। कहाँ पे था ये स्कूल?
लेकिन ये हरिद्वार में, देहरादून में पढ़ता था बॉर्डर पे।
ठीक है। ठीक है।
तो मेरे माता पिता ने डाल दिया कि हमारा बच्चा पढ़ेगा ऐसे स्कूल में। उस समय वो नामी स्कूल था, नया नया, और फीस उसकी थी उस समय सोलह सौ रुपये महीना।
उस समय गजब।
उस समय सोलह सौ बहुत मायने रखते हैं उस समय के लिए।
हम्म।
तो हम गए, तो नर्सरी तक मैं किसी ऐसी नॉर्मल स्कूल में पढ़ रहा था, तो मुझे अंग्रेज़ी का उतना E A B C D E F G H नहीं पता था।
नहीं पता।
तो ग्राउंड में सब बच्चे खेल रहे हैं और एक मैडम है जो सब बच्चों को बोल रही है come here come here come here. मैंने अंग्रेज़ी कभी सुनी ही नहीं, तो मैंने बोला ये कम here come here क्या होता है, ये क्या। अब पहली क्लास का बच्चा, नया शब्द अंग्रेज़ी का कम हेयर, पहला दिन, मुझे समझ नहीं आया कि क्या है ये।
हाँ हाँ हाँ।
तो मैं सोचने लगा। फिर जब वो मैडम करने लगी तो सब बच्चे उसकी तरफ दौड़ने लगे मैडम, तो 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 मैंने बोला शायद बुलाने को कम here बोलते हैं।
<laughs> दौड़ना है लगता है।
तो ऐसे करते करते फिर मैं उस माहौल में रहा और Hindi no Hindi, only English, English ही बोलना है, हिंदी नहीं बोलनी है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हिंदी बोला तो फाइन लगेगा।
हम्म।
तो वहाँ तक तो ऐसे पढ़ा।
ठीक है। हम्म।
फिर सेवन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक मेरी शिक्षा दीक्षा एक ऐसे C B S E central board of secondary education के एक ऐसे इंग्लिश मीडियम के स्कूल में हूँ जिसका जो ड्रेस कोड था, जो यूनिफॉर्म थी, वो पीला कुर्ता और सफ़ेद पजामा था।
हम्म। अच्छा।
आसपास के जितने भी स्कूल के बच्चे थे, छुट्टी होकर के जब हम घर जाते थे, सब बच्चे हमको कड़ी चावल कहकर चिढ़ाते थे।
<laughs> ठीक है।
सफ़ेद कुर्ता, ओ येल येलो कुर्ता और सफ़ेद पजामा, पीला और सफ़ेद का कॉम्बिनेशन था, कड़ी चावल हो गया।
वाइट। हाँ। कड़ी चावल आ गया।
अब आप देखो कि दूर दूर तक कोई ऐसा सीबीएसई का स्कूल आपको देखने को नहीं मिलेगा जिसका पीला कुर्ता और सफ़ेद पजामा।
नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता।
तो हम ऐसे में पढ़े, वहाँ पर हर बृहस्पतिवार को यज्ञ होता था, मंत्रों के साथ, वैदिक मंत्रोच्चार के साथ। हम उस आभा मंडल, कहने के लिए वो इंग्लिश मीडियम था, पर इंग्लिश मीडियम के साथ साथ उस संस्थान में भारतीय संस्कृति की शिक्षा के साथ हमें ओत प्रोत किया गया।
ठीक है। हम्म। हाइब्रिड था, दोनों का मिक्सचर था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाई मतलब मिक्सचर था, एंशियंट एंड मॉडर्न कॉम्बिनेशन था उसका। कोई जो शिक्षक थे वहाँ के, टीचर्स थे, अंग्रेजी पढ़ाने आ रहा है, आप कल्पना कीजिए एक अंग्रेजी का टीचर धोती पहन करके आ रहा है, जैसे पंडित जी हो कोई, पीला कुर्ता और सफ़ेद धोती।
हाँ। हाँ। वाह।
हम लोगों को तो फिर भी थोड़ी छूट की पजामा पहनने को मिला, वो लोग धोती पहनते थे टीचर्स, और आते ही पहले गायत्री मंत्र होगा, उसके बाद क्लास शुरू होगी, क्लास खत्म होगी तो गायत्री मंत्र होगा, फिर जाएंगे।
हाँ। गजब। मतलब संस्कारों को इनबिल्ट कर रहे थे वहां पे वो पढ़ाई के साथ साथ।
संस्कार, हाँ पूरा। आज आप किसी भी मॉडर्न स्कूल्स में, पब्लिक स्कूल में, किसी प्राइवेट स्कूल में ऐसा नहीं देखेंगे कि बच्चे अपने टीचर्स के पैर छूते हैं, good morning sir, good morning ma'am, okay bye bye tata.
ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, ऐसा ही होता है।
लेकिन हमारे यहाँ पैर, हम लोग पैर छूते थे, नमस्ते सर, पैर छूते थे। इंग्लिश में, हाँ हाँ वो कर सकता है, लेकिन वहाँ के ये, ये, ये एक इनबिल्ट संस्कार थे।
नहीं, अपनी इच्छा से अगर गौर करना चाहे तो आज भी होता है, बट कल्चर नहीं होता ऐसा। जी।
अच्छा, वहाँ कम हेयर का मतलब समझने में दिक्कत थी। अब जब यहाँ आ गए तो प्रिंसिपल खड़े होकर के रोज असेंबली में बोलते थे, अनुशासनहीनता नहीं चलेगी, अनुशासनहीनता नहीं चल... अब अब ये अनुशासन क्या होता है?
ये क्या होता है? हाँ।
कई दिन तो हमें अनुशासन समझ, मैंने वो, ओ ये इनडिसिप्लिन है, ये इनडिसिप्लिन पे जोर दे रहे हैं, तो पूरा एकदम चेंज हो गया।
हाँ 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 हाँ।
फिर धीरे धीरे मतलब ये पूरा उसका कॉन्सेप्ट था, तो हमने वहाँ पर दोनों चीज़ों को सीखा।
हम्म।
फिर बढ़ते बढ़ते फिर हम एक ऐसे शिक्षण संस्थान में ट्वेल्थ के बाद चले गए जो बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से भी पुराना विश्वविद्यालय है।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोग आज उसका नाम शायद ना जानते हो, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय।
ठीक है।
स्वामी श्रद्धानंद जो अंग्रेज़ों के समय पे एक बहुत ही महान एडवोकेट थे, उन्होंने उस गुरुकुल की स्थापना करी, अपना कोठी।
ओके।
आज आप दिल्ली जैसे शहर में एक कोठी की कल्पना करेंगे तो करोड़ों की होगी।
हम्म।
उनकी जलंधर में विख्यात कोठी थी, देखने वाली, शानदार, बग्गियों में चलते थे, राजशाही ठाट थे।
हम्म। क्या बात है।
लेकिन उनने अपनी वो कोठी बेच दी। संकल्प ले लिया उन्होंने कि मैं जब तक गुरुकुल नहीं खोलूंगा तब तक अपने बच्चों का, अपनी पत्नी की शक्ल नहीं देखूंगा।
क्या बात है। वाह।
घर के सामने ही मंदिर था, उसमें रहते थे।
त्याग।
लेकिन चौखट को पार करके नहीं गए क्योंकि संकल्प था कि चेहरा नहीं देखना बच्चों का। फिर आगे चल करके महात्मा मुंशीराम स्वामी श्रद्धानंद हो गए। और वो महात्मा मुंशीराम जो नास्तिक था, जो परमात्मा में विश्वास नहीं करता था, उनके पिताजी अंग्रेजों की सरकार में इंस्पेक्टर थे।
हम्म।
तो स्वामी दयानंद का जलंधर में कोई भाषण हो रहा था, व्याख्यान।
ठीक है।
महर्षि दयानंद उस समय युग प्रवर्तक थे।
हम्म।
संस्कृति को उन्होंने कहा, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो, मूल की ओर लौटो, रूट्स की ओर लौटो, जड़ों की ओर लौटो।
जड़ पे लौटो।
तो उनके पिता ने कहा कि बेटा, एक संन्यासी आए हुए हैं और उनके पिता उनकी सुरक्षा में तैनात थे क्योंकि इंस्पेक्टर थे।
हम्म।
उनने कहा अच्छा तो मैं क्या करूं, मैं तो परमात्मा में मानता नहीं। बोला नहीं आप नहीं मानते कोई बात नहीं, चलो। तो कहा अच्छा चलो पिताजी कह रहे हैं तो चला गया।
सही है।
बेमन से पीछे जाके बैठ गया। लेकिन जब वो व्याख्यान उनने सुना, उनने कहा उसकी जिज्ञासा बढ़ी।
हाँ।
वो जिज्ञासा भरी दृष्टि से सवाल करने लगा, सवाल करने लगा, पूछने लगा।
हम्म।
और वो व्यक्ति जो वैश्यावृत्ति करता था, प्रॉस्टिट्यूट के यहाँ जाता था, जो व्यक्ति दारू पीता था, मांस खाता था, नाना प्रकार के व्यसन उनमें थे, लेकिन उस सन्यासी तेजस्वी ने उनके विचारों को ऐसा परिवर्तित किया कि वो नास्तिक से आस्तिक हो गया और उस समाज का युग प्रवर्तक हो गया।
हम्म। क्या बात है।
लाखों लाख दलितों को, जिनको आज दलित कह करके इस समाज में इतना कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है, इतनी ज़्यादा विभाजन क्रिएट हो रहा है, उस समय आज़ाद से पहले जब भारत गुलाम था, उस समय मुसलमानों ने एक षड्यंत्र किया कि हम जितने भी शोषित वंचित लोग हैं उनको बहलाकर फुसलाकर अपने में मिला लेंगे, कन्वर्जन कर लेंगे, मुस्लिम बना देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
बहुत सारे लोग बन गए।
हम्म।
अब उनको वापस कैसे लाया जाए, इसका समाज में कोई प्रावधान ही नहीं।
हम्म। हम्म।
तो उनने एक अभियान छेड़ा जिसका नाम था शुद्धि आंदोलन, और उस शुद्धि आंदोलन से एक झटके में उस व्यक्ति ने लाखों लाख लोगों को सनातन धर्म में पुनः दीक्षित कर लिया। आज आप ये जितने भी अंग्रेज देख रहे हैं ना, ये भारतीय संस्कृति में किसी व्यक्ति ने परंपरा शुरू ही नहीं करी कि अगर आप किसी अन्य मत पंथ संप्रदाय के हो तो आप भी सनातन में दीक्षित हो सकते हो। उनने ये व्यवस्था शुरू करी और आज आप देखो लाखों लाख विदेशी जर्मन से, यूक्रेन से, कनाडा से, ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से भारत में आके धोती कुर्ता में भजन कर रहे हैं, साड़ी पहन करके भजन कर रहे हैं।
भजन कर रहे हैं, मैंने भी देखा, मैंने भी अभी।
वो परंपरा उन्होंने शुरू करी और लाखों लाख, लगभग पचास से ज़्यादा उत्तराखंड के गांवों को उन्होंने परिवर्तित कर दिया, पचास से ज़्यादा।
हम्म।
अब उस व्यक्ति के साथ क्या हुआ, उस व्यक्ति को यहीं दिल्ली में गोली मार के हत्या कर दी गई, क्योंकि वो लोगों को गले लगा रहे थे, वो मसीहा थे। उन लोगों ने मार दिया क्यों, जो लोग ये चाहते थे कि दलितों में और भारतीय सनातन धर्मियों में एक विभेद पैदा हुआ रहे, उन लोगों ने डिवाइड एंड रूल बना रहे, ये व्यक्ति तो लोगों को एक कर देगा।
डिवाइड एंड रूल वाला सिस्टम बना रहे हैं।
उस व्यक्ति तो उस व्यक्ति के गुरुकुल में मैं पढ़ा।
हाँ।
उस व्यक्ति ने गुरुकुल स्थापना करी जंगलों के बीच में।
हम्म।
एक तरफ गंगा माँ की नदी बह रही है, दूसरी तरफ अट्टालिकाएं, पहाड़ियां हैं, श्रृंखलाएं हैं, कंदराएं और गुफाएं हैं, बीच में गुरुकुल जहां चीते भी हैं, शेर भी हैं, बघेरे भी हैं, नाना प्रकार के जंगली जानवर आक्रमण कर देते हैं।
हम्म। मतलब
उस जगह पर रह करके उस व्यक्ति ने अपने विद्यार्थियों को निर्माण किया। अब जब गुरुकुल खोला तो बच्चों को पढ़ाए कौन? ठीक है, गुरुकुल में।
पढ़ाई कौन?
आज आप किसी से कहो कि आपके बच्चों को गुरुकुल में पढ़ाना पड़ेगा, no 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 no, convent school is best, private school is best, public school is best, no Gurukul. किसकी बात करें हम, बच्चों को पंडित बनाना है। उन्होंने सबसे पहले अपने दोनों पुत्रों को गुरुकुल में भर्ती किया, दोनों बच्चों को पहले गुरुकुल में भर्ती किया, अपनी पूरी संपत्ति बेच दी।
चैरिटी स्टार्ट्स। बिल्कुल।
पर क्या मतलब आप ये देखो कि फिर वायसराय को पता चला कि एक सन्यासी है जिसने गंगा के किनारे गुरुकुल बनाया।
हम्म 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 हम्म।
अब वो गए, क्योंकि उस समय कोई ऐसा शिक्षण संस्थान नहीं था जो अंग्रेजों से हटकर के स्वाधीन रूप से चलता हो, सब अंग्रेजों के अधीन सिस्टम था। तो वो गए, बोले कि हम आपको ऐड देंगे, हम आपको पैसा देंगे, हम आपको पैसा देंगे, आप इसको और अच्छे से चलाओ, फंडिंग करेंगे हम आपको।
फंडिंग करेंगे आपको। हम्म।
आज तो फंडिंग किसी को मिल जाए तो कोई अच्छा तुरंत बिकने को राजी है, दो रुपए में लोग बिक जाते हैं।
तुरंत बिकने को राजी है।
आज का वो कलयुग का दौर है। उनने कहा मैं आपकी फंडिंग लेके क्या करूँ? बोले नहीं ले लीजिए, बढ़िया से चलेगा आपका काम। बोले नहीं मैं नहीं लूँगा। बोले क्यों नहीं लेंगे? बोले इसलिए नहीं लूँगा क्योंकि आपका ही पैसा लेके मैं अपने ब्रह्मचारियों को, अपने विद्यार्थियों को, अपने भारतीय युवाओं को आपके विरुद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मुझे मेरा उद्देश्य तो आपको यहाँ से खदेड़ना है, आपको यहाँ से बाहर निकालना है, भारत में स्वदेश और स्वराज की स्थापना करनी है।
क्लियर है। हाँ।
अब अंग्रेज वायसराय की बेइज्जती हो गई, अधिकारी की बेइज्जती हो गई, अरे ये मेरे मुंह पे बोल दिया ऐसा, क्योंकि अंग्रेजी हुकूमत पे तो थर थर कांपते थे भारत के इस प्रकार के लोग।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही है।
और बहुत सारे ऐसे नेता हुए भारत में जो अंग्रेजों के पिट्ठू थे, उनके साथ कदम ताल करते थे, बाहर आकर के वो भारतीय लोगों के मसीहा बन जाते थे।
हम्म।
लेकिन उस समय स्वामी श्रद्धानंद मुंह फट व्यक्ति, मुंह पे बोल दिया। फिर कोई अधिकारी को भेजा कि जाओ वहां जाकर के उनका गुरुकुल बंद कराओ और बोलो हाँ उखाड़ दो।
झुका नहीं तो उखाड़ दो।
तो गए एक अंग्रेज अधिकारी, बोले हमें सूचना मिली है आपके यहाँ बम बनाए जाते हैं गुरुकुलों में। स्वामी श्रद्धानंद ने कहा बिल्कुल सही सूचना मिली है, बम बनाए जाते हैं।
हम्म।
अब अंग्रेज अधिकारी स्तब्ध, क्योंकि वो तो योजनावश आया था, कोई बम थोड़ी बनाए जाते थे, वो तो एक बहाना था। लेकिन स्वामी ने स्वीकार कर लिया, हाँ बम बनाए जाते हैं। उन्होंने कहा दिखाता हूँ चलो बम तुम्हें, और बम बनाने का कारखाना भी दूंगा, मशीन भी दूंगा।
हम्म।
तो ले गए, फॉर्मूला फॉर्मूला भी दूंगा और बम भी दिखाऊंगा कैसे बम बनता है।
हम्म। हम्म।
तो ले गए और गुरुकुल की जो प्रांगण था, जो मैदान था, उसमें लेकर के गए और उनको दिखाया कि ये देखो, ये जो ब्रह्मचारी यहाँ कसरत कर रहे हैं, ये एक एक बम है और ये अंग्रेजी हुकूमत के सिर पे फटेगा, ये है वो बम।
फटेगा।
और उनको लाइट ऑफ ट्रुथ जो महर्षि दयानंद, जिनका उन्होंने लेक्चर सुना था, जिसको सुनने के बाद वो नास्तिक से आस्तिक हो गए थे, उनका ग्रंथ दिया, बोला कि ये है वो, ये तुम भी पढ़ो और तुम ये कारखाना है।
क्या बात है। हाँ। बने थे। ये है कारखाना।
तो वो स्वामी श्रद्धानंद, आज उस व्यक्ति को कोई नहीं जानता, उनके साथ कितनी बड़ी नाइंसाफी हुई। स्वामी श्रद्धानंद ने अपना घर बेच दिया, परिवार बेच दिया। जब गुरुकुल कांगड़ी में वो थे तो उन्होंने सुन लिया, किसी व्यक्ति ने कहा कि अरे ये क्या स्वामी श्रद्धानंद, ये क्या गुरुकुल का प्रचार करता है? इनने अभी अपनी एक भूमि, अपना एक इमारत, अपनी एक संपदा बचा के रखी है अपने बच्चों के लिए।
हम्म।
इसके बच्चे तो सेफ है, इसने तो अपने बच्चों का इंतजाम कर रखा है और हमारे बच्चों को गुरुकुलों में पढ़ा रहा है।
हम्म।
स्वामी जी ने ये सुन लिया।
हम्म।
स्वामी जी ने अगले ही दिन सुबह एक कागज़ में लिख करके तैयार किया, अपने दोनों पुत्रों को बुलाया, बोला कि ये पढ़ लो, अगर तुम्हें इस पर आपत्ति तो नहीं है कहीं। उसमें क्या लिखा था कि मैं ये जो अपनी संपत्ति बची हुई है ये भी गुरुकुल और राष्ट्र के निर्माण में दान देता हूँ, ताकि समाज में कोई व्यक्ति ये ना सवाल उठा पाए कि आपने अपने बच्चे, अपने बच्चों के लिए कुछ सुरक्षित सेफ जोन रख लिया, एक सेफ कॉर्नर बचा के रखा।
क्या अपना तो अपना पेट।
तो उनके बच्चों ने क्या कहा, बोले पिताजी ये पूछ, आपको हमसे पूछने की क्या ज़रूरत थी, आप तो ऐसे ही कर देते।
पूछने की।
बोले नहीं, आप मेरे पुत्र हैं तो ये मेरा कर्तव्य है कि कहीं आपको इस पे आपत्ति ना हो, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। बोला हमें कोई आपत्ति नहीं है, राष्ट्र में लगा दो सब कुछ, और लगा दिया अपना सब कुछ, तन मन धन सब समर्पित कर दिया समाज के लिए। लेकिन आज उस स्वामी श्रद्धानंद को कोई नहीं जानता, उस गुरुकुल कांगड़ी को कोई नहीं जानता। तो उस उस गुरुकुल से फिर जब मेरी अध्ययन शुरू हुआ, पढ़ाई शुरू हुई, और फिर इससे पहले जब मैं पीला कुर्ता और सफ़ेद पजामे वाले सिस्टम में था, तो धीरे धीरे मेरे को कुछ इनपुट्स मिले कि भारतीय संस्कृति के लिए क्या कर सकते हैं।
हम्म।
इसी बीच कुंभ ने दस्तक दी। अब जब कुंभ ने दस्तक दी तो मेरे महाकुंभ, हरिद्वार में महाकुंभ लगा।
महाकुंभ। हम्म। हम्म।
गुफाओं से, कंदराओं से नाना प्रकार के साधु संत महात्मा तपस्वी साधक वहां दस्तक देने लगे, वहां आगमन होने लगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्यवश कोविड की महामारी थी, कोई भी दुनिया से उसमें आ नहीं सकता था, नहीं तो विश्व का सबसे बड़ा गैदरिंग इसको उसको स्वीकार करा, वैश्विक मंचों ने स्वीकार किया कि विश्व की सबसे बड़ी गैदरिंग।
वही होती है।
जब सैटेलाइट से तस्वीरें ली पूर्व के कुंभों की तो कहा कि ये तो दुनिया का सबसे बड़ा वर्ल्ड फेयर है। अब वो फेयर सुनसान हो गया, वहां कोई नहीं आ सकता। तो मैंने बोला कि क्यों ना हम इनके लाइफस्टाइल के बारे में लोगों को बताएं। आप आज मीडिया चैनल्स उठा करके देखिए, आज आप टीवी उठा करके देखिए, सीरियल उठा के देखिए, सास बहू और बेटियां, सास बहू और साजिश उठा के देखिए, तो आप ये देखेंगे कि मल्लिका शेरावत का कुत्ता गुम हो गया, इस पे न्यूज़ चैनल सात दिन तक खबर चलाते हैं।
साजिश। हम्म।
सात दिन तक मल्लिका शेरावत के कुत्ते का और भारत के आम नागरिक का क्या संबंध है?
कोई भी नहीं।
कोई संबंध नहीं है, मसाला है।
मसाला है।
करीना कपूर के तैमूर के बाद कब वो प्रेग्नेंट हुई और कब उनका कौन सा महीना चल रहा है, अब उनके तैमूर ने किस तरफ देखा, तैमूर किस तरफ भागा, ये तक खबरें चल रही हैं। भारत के लोगों को क्या मतलब है करीना का बेटा तैमूर किस तरफ भागा और उनने किसको क्या कहा, उनने कौन से पत्रकार को धमकाया।
क्या मतलब? सही सही सही।
तो इन सब चीजों से क्या लेना। आलिया भट्ट का बेटा होगा कि बेटी होगी, शादी तो तब हो गई थी, बेटा इतनी जल्दी कैसे हो गया, इस विषय पे विश्लेषण हो रहा है।
ये, ये कोई टॉपिक्स नहीं हो सकते मेरे हिसाब से।
रिया चक्रवर्ती ने मारा कि किसने मारा?
हाँ, रिया चक्रवर्ती को दिखा रहे हैं महीनों महीनों, उधर किसान पर लाठी चल रही है, उधर युवा बेरोजगार हैं, युवाओं को उनकी आवाज़ को देश में सुना नहीं जा रहा, लेकिन भारतीय मीडिया पे क्या बहस हो रही है?
हम्म।
हीरो, हीरोइंस, एक्टर, एक्ट्रेसेस।
तभी तो धीरे धीरे यूथ, आपने देखा भी होगा, नोटिस किया होगा, धीरे धीरे यूथ जो है वो न्यूज़ से हट रहा है, वो पूरा पूरा यूट्यूब के ऊपर, और जहाँ जो देखना चाहता है वो देखना शुरू किया है उसने अब।
हाँ हाँ, शिफ्ट हो गया ना। हाँ हाँ, लेकिन वो अभी अब कौन सा सही देख रहा है? अब उर, वो कौन सी जावेद है, उर्फी जावेद है कि उसने इतने कपड़े पहने हैं, उतने कपड़े पहने हैं, मतलब अब वो शिफ्ट होकर के अब न्यूज़ वाले कंटेंट नहीं देख रहा, अब वो कुछ और देख रहा है।
<laughs> और गलत देख रहा है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
सोफिया अंसारी, ऐसे बहुत सारे नाम आते रहते हैं क्योंकि कि ये वो फलाना ढिमका, हाँ हाँ, तो इस प्रकार की चीज़ें वो देख रहे हैं।
बहुत सारे सोशल मीडिया पे तो दुनिया एक्टिव है, पता तो है ही है, बिल्कुल सही है।
अब आप ये नहीं कह सकते कि यूथ पॉजिटिविटी की तरफ शिफ्ट हो गया। यूट्यूब पे भी। यूट्यूब पे अभी आप एक वीडियो बनाओ भगवत गीता के बारे में, उस पे दस व्यूज़ नहीं आएंगे, और अभी आप बनाओ यहाँ पर किसी भी व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति को उठा करके जिसका इस समाज को उठाने में, संस्कृति को बढ़ाने में, देश को जगाने में, राष्ट्र को बढ़ाने में कोई योगदान नहीं हो, उसको लोग मसाला समझ के चाट चाट के देखेंगे।
हम्म।
तो मैं हाँ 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 नहीं चल रही है, हाँ जी जी, जब जब हम डेडिकेटेडली उस पर मन बना के कर ही लेंगे कि अब तो करना ही है, तो फिर वो चलेगा भी, ऐसा नहीं है।
ना हर तरह की जनता है, ये भी चल रही है अब, ऐसा भी नहीं है बिल्कुल नहीं चल रही। जैसे आपके आपके पास भी इतने सारे लोग हैं, हमारे पास हैं, वो ठन के हैं, बिल्कुल, हाँ,
ये ये चीज़ प्रूफ करके दिखाई।
बिल्कुल। हाँ, तो ऐसे लोग भी अपने जैसे हैं मार्केट में, बिल्कुल हैं।
हाँ हाँ, बहुत हैं। इस विषय पे भी मैं कहूँगा कि भारत के युवाओं में जागरूकता तो बढ़ी है, लेकिन अभी मैं समझता हूँ और बढ़ने की ज़रूरत है।
बढ़िया,
तो फिर ये जो कॉन्सेप्ट आया, मैंने कहा इन सब एक्ट्रेसेस और ये तथाकथित हीरोइन, पॉलिटिकल लीडर, यूट्यूबर्स, इनकी लाइफ स्टाइल, उनकी लाइफ स्टाइल तो सब जान रहे हैं, लेकिन यही लोग थोड़ा सा काम नहीं मिला तो आत्महत्या कर ली।
ज़रूरत है। हम्म।
कॉफ़ी कैफ़े डे के मालिक ने आत्महत्या कर ली। उधर कितने सारे कोविड में तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारे लोगों ने मुंबई में खुद को फांसी लगा लिया काम नहीं मिलने के चक्कर में। और वहीं भारत के साधु जो गुफाओं में, कंदराओं में, अट्टालिकाओं में, पहाड़ों में, दूर दुर्गम स्थानों पर जहां पानी पीने को नहीं है, जहां सर्दी इतनी है कि आदमी के हाड़ कांप जाएं, वहां भी वो व्यक्ति एक लंगोटी में कैसे रह रहा है, ये एक अपने आप में बहुत बड़ी केस स्टडी का विषय है।
सच में, सच में कैसे रह रहा
तो मैंने कहा कि आप लोग बारह महीने नागा साधु कपड़े नहीं पहन रहे और आपको दिल्ली में रह के ठंड लग जाएगी सर्दियों के मौसम में, उन्हें ऊपर पर्वतमालाओं और श्रृंखलाओं में सर्दी नहीं लग रही।
हम्म।
केदारनाथ में चारों तरफ बर्फ जमी हुई है, कपाट बंद हो गए हैं, दूर दूर तक ना मानव है ना मानव की कोई जाति है, लेकिन फिर भी एक सन्यासी नग्न अवस्था में एक लंगोटी पहन के बैठा है, ऊपर से बर्फ जम रही है, नीचे दस दस फीट की जम, बर्फ जम गई है, उसके ऊपर बैठा है, कैसे ध्यान लगा के बैठा है। अपने आप में केस स्टडी और लाइफ स्टाइल को स्टडी करने का विषय। तो मैंने उस विषय पे इंटरव्यू प्रारंभ किए कि नागा साधु कैसे रहते हैं, क्या वो शक्ति है कि यहाँ लोगों के पास संसाधन है, सुविधा है, अंबार है, ढेर है पैसों का, लेकिन फिर भी तनाव है, और आपके पास चीज़ों के नाम पर भौतिक दृष्टि से देखने के दे, देखेंगे तो कुछ भी नहीं है।
हम्म। फिर भी भाग रहे हैं।
आप इतने सुखी कैसे हैं? कैसे आप इतने तनाव रहित हैं? कैसे आप इतने प्रसन्न हैं? कैसे आप इतने आनंदित हैं? कैसे आप इतने प्रफुल्लित हैं? तो उस विषय पे मैंने शुरू कर दिया, और जब शुरू कर दिया तो 2000 मुझे लगता है सब्सक्राइबर्स होंगे कुंभ के दौरान जब हमने शुरू किया।
हम्म।
और हमारे पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं, कोई टीम नहीं, कोई गैजेट नहीं, कोई सिस्टम नहीं, कोई मैनेजर नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ओनली वन मैन आर्मी।
कोई एडिटिंग नहीं, कुछ नहीं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमने शुरू किया, गंगा किनारे बैठ करके हमने कुछ डिस्कस किया कि ऐसा कर सकते हैं क्या।
बाय नाइस।
हमारे मित्र ने कहा हाँ ज़रूर कर सकते हैं। हमने कहा चलो करते हैं। फिर हम निकल गए, एकदम नॉर्मली निकल गए, कुंभ की गलियों में भटकने लगे, ढूँढने लगे, लोगों से मिलने लगे और मिलते चले गए, मिलते चले गए, और फिर धीरे धीरे ये सिस्टम क्रिएट होता है। और पहला ही वीडियो मुझे लगता है कि दो से तीन दिन में दो तीन मिलियन चला गया, सब्सक्राइबर दो हज़ार, वीडियो इतना हाई रीच।
क्या बात है।
तो मैंने सोचा कि
वो वही वाली वीडियो होगी जो मैंने भी देखी है शायद, वो अ, अघोरी बाबा के साथ वाली वीडियो।
नहीं, वो एक वीडियो थी कि सामने से नागा सन्यासी आ रहे थे, मैं इधर से जा रहा था, मुझसे किसी ने कहा था कि नागा सन्यासियों को छेड़ना नहीं है, और चारों तरफ यही बात आभा मंडल में सर्कुलेटेड है कि नागा बड़े गुस्सैल होते हैं, ये किसी से बात नहीं करते, इनसे ज़्यादा बात नहीं करनी।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैं भी थोड़ा घबराहट में भी था, लेकिन नागा आ रहे थे, पूरे तन पे भस्म लगी हुई थी, बहुत पतला शरीर था, सिर्फ शरीर पे एक लंगोटी थी और हाथ में त्रिशूल था।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मैंने दूर से प्रणाम किया, पैर छुए, मैंने कहा हम आपके साथ एक इंटरव्यू करना चाहते हैं, दबी हुई आवाज़ में बोला।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ हाँ बच्चा ज़रूर करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। मैंने कहा कहाँ करेंगे? बोले यहीं कर लो गंगा के किनारे। बस वहीं पे हम बैठे, रिकॉर्ड कर लिया है।
क्या बात है।
तो, तो हमने उनसे, तो हमने जब रिकॉर्ड समाप्त हो गया, मैं अपने दोस्त से कहा, मैंने कहा पता नहीं वीडियो चलेगी कि नहीं चलेगी, क्या होगा।
क्या बात है। हाँ। चलेगी कि नहीं चलेगी।
उन्होंने बोला, अरे करो, कौन खोने के लिए क्या है और पाने के लिए संसार पड़ा हुआ है, चलो डालते हैं।
दो हजार से
अब वो इतनी चली, इतनी चली कि लोगों ने बहुत पसंद किया, क्योंकि नेशनल मीडिया के लिए एक बहुत बड़ा मीडिया सेंटर बन गया कुंभ की नगरी में। बड़े बड़े पत्रकार आएंगे आज तक, Zee News, News eighteen India, Times Now, Hindustan Times, बड़े बड़े पत्रकारों के लिए बड़े बड़े पंडाल लग गए, नेशनल मीडिया के पत्रकार कवर करने आने वाले थे।
हम्म।
तो उस दौर में मैं, मैंने वो इंटरव्यू किया और वो चला। अब बड़े पत्रकारों से के साथ क्या दृष्टि है, उनके पास सिर्फ दो मिनट है दिखाने के लिए, और वो खुलापन नहीं है, वो हर विषय पे बात नहीं कर सकते।
सही बात है। खोल नहीं सकते अच्छे से, बिल्कुल सही। बिल्कुल सही।
मैंने उनसे हर विषय पे बात करी। मैंने ये भी पूछा कि अगर आप चिलम पीते हैं तो क्यों पीते हैं और कौन से वेद में विधान है कि चिलम पियो।
हम्म। पियो, सही बात।
अगर कोई चीज गलत, वो कुछ क्या कि भोलेनाथ पीते थे, मैंने कहा भोलेनाथ विष भी पीते थे, क्या आप विष पिएंगे?
क्या जवाब आया, क्या बोले वो? नहीं। हाँ। बहुत सही सवाल।
मौन हो गए।
मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि सब सन्यासी ऐसे ही थे, लेकिन जो कर रहे थे उन पर मैंने सवाल भी किया निष्पक्ष दृष्टि से, क्योंकि वो गलत है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल सही।
वास्तव में कहीं विधान नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
शिव को खामखा बदनाम कर दिया कि नीलकंठ पे चढ़ के पी गया एक बाल्टी भांग, ओ भोला नू मटके, ओ भोला नू मटके।
वही।
मतलब भोला नहीं हो गया, शिव नहीं हो गया, शंकर नहीं हो गया, वो सर्कस का कोई मदारी हो गया, कोई जोकर हो गया क्या
मदा बिल्कुल ये बहुत बड़ा पॉइंट है जो आज का यूथ भांग को लेके गांजे को लेके और क्या चरस को लेके उनको कनेक्ट करता है।
है? हाँ, शिव को, हाँ, अरे आपको पीना, हाँ आशुतोष भाई, आपको अगर चिलम पीनी है, आपको गांजा पीना है तो आप शौक से पियो, लेकिन शिव की आड़ में पियो ये ठीक नहीं है।
ऐसी ऐसी फोटोज आ रखी हैं। सांप रखा है उन्होंने सांप पहन के दिखाओ ना फिर। हाँ। हाँ। बहुत सही बात।
आ हमको अपने मुस्लिम भाइयों से सीखना चाहिए कि उनके मोहम्मद साहब पर, नबी पर यदि कोई एक टिप्पणी कर दे तो गुस्ताख रसूल की एक सजा तंसर से जुदा, तंसर से जुदा।
हम्म।
और यहां पर शिव पर कौन टिप्पणी कर रहा है?
हम्म। हम खुद।
कोई मुसलमान आया था शिव पर नीलकंठ पे चढ़ के पी गया एक बाल्टी भांग, कोई बना के गया क्या?
हम खुद कर
हमने स्वयं बनाया। तो उनसे सीखना चाहिए कि अपने पूर्वजों का, अपने महापुरुषों का, अपने श्रेष्ठ आदर्शों का सम्मान कैसे किया जाता है।
हम्म।
पद्मावत एक मूवी आई थी, उस पर उन्होंने पद्मावती रानी पद्मिनी को नाचते हुए दिखाया तो राजपूतों के खून में उबाल आ गया, संजय लीला भंसाली को पीटा, सरे आम पीटा राजस्थान की धरती पर, और उसको नाम चेंज करना पड़ा, पद्मावती से पद्मावत हो गया, वो सीन्स डिडक्ट करने पड़े।
हम्म। हम्म।
ये ताकत है शौर्यता की। एक रानी के खिलाफ किसी ने ऐसा किया तो पूरे क्षत्रियों के खूनों में उबाल आ गया, लेकिन sanatan dharma के श्रेष्ठ आदर्श भगवान शिव के विरुद्ध ऐसी टिप्पणियां हम स्वयं कर रहे हैं, किसी के खून में उबाल नहीं आ रहा।
हम्म।
ये अपने आप में हाँ।
पर देखा जाए एक चीज़ और कि भांग तो मंदिरों में भी बढ़ता है। भांग की सिर्फ भांग की बात कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
ग, मतलब गलत जोड़ा गया है इसमें ये जो अपना जो भी होता है वीड को और उस बाकी जो चीज़ें होती हैं भांग तो सच में मंदिरों में बढ़ता है।
जो हाँ, मैं मैं इसका कॉन्सेप्ट भी बताता हूँ।
जी।
आप भारत, हाँ, भारत के इतिहास में जाएंगे तो भारत में ये चरस, गांजा, धतूरा और सिगरेट, दारू, ये सब भारत की परंपरा कभी रही ही नहीं।
और प्रसाद भी बोलते हैं। हम्म। कैनाबीज बेसिकली। हाँ हाँ।
ये तो बाहर से हम लोग ले आए।
रही ही नहीं।
बार्स आप जाएंगे आज से सौ साल डेढ़ सौ साल पहले, बार्स तो भारत में थे ही नहीं। ये बार्स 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 होते हैं ना, बार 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 जहाँ दारू पीते हैं, बार बार बार, यो यो हनी सिंह।
हम्म बार्स क्या होता है? नहीं मालूम। अच्छा बार, अच्छा कैफे का क्लब बार, हाँ बार बार समझ गया। <laughs> यो, यो।
तो ये ये बार नहीं थे, ये बार एक कालांतर में बाहर से आए, ये क्लब्स इत्यादि जहां जाकर के नाचा जाता है कुछ पी के।
हाँ। क्लब और बार ये जितनी भी बिल्कुल समझ गया। हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो भारत में ये एक चीज़ लगती थी भांग, तो कुछ नशेड़ी किस्म के लोग इसको कर लेते थे। तो ये शिव के ऊपर जो चढ़ा रहे हैं, ये एक आलंकारिक और एक ये एक सांकेतिक चीज है कि तुम्हारे जो दुर्व्यसन हैं, तुम्हारे जो दुर्गुण हैं, ये मुझे अर्पण कर दो।
हाँ। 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 हाँ।
ये मुझे अर्प, ये नहीं है कि उसको चढ़ा करके खुद खा लो, मुझे अर्पण कर दो, अपने पास जितने भी दुर्व्यसन है मुझे दे दो।
ओ।
स्वामी रामदेव ने जब प्रयागराज में कुंभ लगा तो उन्होंने देखा कि बहुत सारे सन्यासी चिलम गांजा ये सब चीजें पी रहे हैं, क्या आडंबर ढोंग पाखंड चल रहा है। भारत के सन्यासी जिन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया, संस्कृति के लिए घर छोड़ दिया, परिवार छोड़ दिया, वो चिलम क्यों नहीं छोड़ पा रहे? तो स्वामी रामदेव निकल गए पैदल। अभी जो इलाहाबाद में कुंभ लगा 2018 में, और झोली फैला दी सन्यासियों के सामने, बोला महाराज बस एक दक्षिणा दे दो।
हम्म हम्म। हम्म।
बोला क्या दे दें?
हम्म ये छोड़ दो।
ये जो चिलम है ना मेरी झोली में डाल दो। और उन्होंने इकट्ठी कर ली अपनी अपने झोली में चिलम इकट्ठी कर ली।
हम्म। हम्म हम्म। क्या बात क्या बात है, क्या क्या बात क्या बात।
बोला ये नहीं पीनी, ये भारतीय संस्कृति नहीं है। अभी होली पे कार्यक्रम हुआ हरिद्वार में स्वामी रामदेव का गंगा किनारे चंडी घाट पे, उन्होंने यही बोला, सब सन्यासियों को बैठा के बोला कि ये होली मदिरा का नशे का त्योहार नहीं है, ये सात्विकी का त्योहार है, भक्ति का त्योहार है।
हाँ। हाँ। हाँ भक्ति का त्योहार है।
तो ये चीज़ें हमको समझनी होंगी, ना कि उसको प्रसाद के रूप में खुद पी जाना है और मदमस्त होकर के किसी को गाली देनी है, किसी को अभद्र अशोभनीय अमर्यादित टिप्पणी करनी है।
हम्म। हम्म।
ये इसका परिवार नहीं है, ये इसका त्योहार नहीं है, ये प्रेम और एक सौहार्द का त्योहार है।
बिल्कुल सही। अभी एक इंसिडेंट मैं यहाँ पे मुझे याद आ रहा है, मैं शेयर करना बिल्कुल चाहूँगा।
हम्म हम्म जी।
अभी महाकालेश्वर गया था, मैंने एक गाना बनाया जय महाकाल।
हम्म
तो उस गाने में भी मैंने, क्योंकि हम लोग तो बचपन से जो सुनते आ रहे हैं, सारी नॉलेज हमें भी नहीं होती, आज आपके थ्रू बहुत कुछ नया सीखा है मैंने।
हम्म
तो उस गाने में मैंने एक लाइन में डाला है कि ये तो भोले का प्रसाद है, भांग मैंने खुद डाला है, और वो गाना आज बहुत वायरल है, मतलब पचहत्तर लाख उस पर व्यूज़ हैं, दो लाख उस पर रील्स इंस्टाग्राम पे हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
तो इस बार क्या हुआ, जब मैं महाकालेश्वर गया तो मुझे पंडित जी ने, मतलब एक पंडित जी थे जिन्होंने पहचान लिया, क्योंकि वो गाना वहाँ बहुत वायरल हुआ है उज्जैन में।
अच्छा।
तो हम बाहर ही थे, बाहर से बाहर जा रहे थे क्योंकि अंदर एंट्री नहीं होती है गर्भगृह में।
हम्म।
तो उन पंडित जी ने मुझे गर्भगृह में प्रवेश करवाया, ठीक है, और धोती वोती पहन के बिल्कुल अच्छे से पूजा करवाई।
बुलाया। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मैंने उनसे परमिशन ली कि छप्पन भोग चढ़ा सकता हूँ क्या, फिर मैंने छप्पन भोग, क्योंकि कनेक्शन है मेरा महादेव से बहुत पुराना, मतलब बहुत अच्छे से।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वहाँ पे मुझे भांग का श्रृंगार किया हुआ था महाकालेश्वर में, और पंडित जी ने उसमें से निकाल के मुझे बेटा प्रसाद लो।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अब इसको हम कैसे रिलेट करेंगे कि क्या ये सही है, ये गलत है, ये क्या है?
अब देखिए, एक कहावत है कि एक पीढ़ी का ढोंग, हाँ हाँ, तो वो सांकेतिक है, अब उन्होंने किस दृष्टि से दिया होगा मुझे नहीं मालूम, आ, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक पीढ़ी का ढोंग, आडंबर और पाखंड अगली पीढ़ी की परंपरा बन जाती है।
लेकिन इतना नहीं, इतना सा। हम्म। बिल्कुल सही।
आपने जो आज चीज़ अज्ञानतावश करी, आपके बच्चे ने उसको देखा तो वो अबोध है, उसको नहीं मालूम, उसको ज्ञान का अभाव है, विद्या का अभाव है, तो वो तो अपने पापा को फॉलो करेगा ना कि मेरे, हाँ, तो वो धीरे धीरे क्या है, बहुत सारी विकृतियां आ गई हैं समाज में।
हम्म। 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 इसको नहीं मालूम। हम्म। हम्म हम्म हम्म, जो देखेगा वही करेगा ना, मंकी सी मंकी do.
हम स्वयं को हिंदू कहते हैं, लेकिन वास्तव में हिंदू नाम का कोई शब्द नहीं है।
बिल्कुल। हाँ।
हो,
लेकिन हमने अपने पीठ पे चिपका रखा है ना हिंदू। कहो गर्व से हम हिंदू हैं, हिंदुस्तान हमारा है।
हम्म हम्म हम्म
अब ये हिंदू शब्द कहाँ है? फिरोज उल लुगात, करीम उल लुगात, कया, गयास उल लुगात, ये तीन डिक्शनरी है।
हम्म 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 हम्म।
उर्दू डिक्शनरी, फारसी डिक्शनरी और अरबी डिक्शनरी। इसमें जाकर के हिंदू शब्द खोजो। हिंदू मतलब चोर, हिंदू मतलब काला, हिंदू मतलब काफिर, हिंदू मतलब लुच्चा, हिंदू मतलब लुटेरा। एक समुदाय ने हमको कहा कि ये हिंदू हैं और हमने कहा यस वी आर हिंदूज, हम हिंदू हैं। एक समुदाय ने कहा कि ये इंडियंस हैं, हमने कहा यस वी आर इंडियंस। और आप गीता उठा करके देखो, आप महाभारत उठा करके देखो, श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं हे आर्य पुत्र उठो, और ये जो गांडीव तुमने छू छोड़ दिया है इसको उठाओ और अधर्म के साथ खड़े एक एक व्यक्ति का वध करो, मृत्यु का ग्रास बनाओ, काल के कपाल में समाओ, चाहे भले ही ये तुम्हारे सगे हैं, संबंधी हैं, बंधु हैं, बांधव हैं, इष्ट हैं, मित्र हैं, गुरु हैं, शिष्य हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, लेकिन क्योंकि अभी ये अधर्म के साथ खड़े हैं तो इनका संहार करो, वध करो, इनको मारो।
आर्यव्रत क्या बात
तो जो मैंने बात क्या कही, आर्य, आर्य कह के संबोधित किया।
आर्य
कहो गर्व से हम आर्य हैं, आर्यावर्त हमारा है।
आर्य समाजी क्या बात है।
अब ये आर्य शब्द वेदों से आया, लेकिन उन्हीं अंग्रेजों ने क्या कहा, ये आर्य तो बाहर से आए,
हम्म।
उन्होंने हमें नाम इंडियन दे दिया और जो मूल आर्य था उसको बोला ये बाहर से आए।
ओहो हो हो और यही पढ़ाया भी जाता है हिस्ट्रीज में, बिल्कुल।
मेन हमारा ना, हाँ ये पढ़ाया जा रहा है। Tipu Sultan the tiger of Mysore, Akbar महान।
हम्म हम्म
अरे अकबर महान था तो फिर महाराणा प्रताप कौन था जिसने हल्दी घाटी और मखमली गद्दों को छोड़ करके कंकड़ पत्थरों में जो महाराणा प्रताप सोया, फिर वो महाराणा प्रताप कौन था?
हम्म।
हम अकबर को पढ़ते रहे, हमने भी पढ़ा और आपने भी पढ़ा होगा।
पढ़ा है।
अकबर महान, टीपू सुल्तान, हुमायूं, शाहजहां, लेकिन क्या आपने श्री राम को पढ़ा? जब आपकी नाइन्थ और टेंथ की हिस्ट्री की किताबें थी, क्या उसमें आपने श्री राम को पढ़ा? नहीं पढ़ा। अकबर को पढ़ा। अकबर की पूरी वंशावली पढ़ ली, ये अकबर था, ये औरंगजेब था, ये हुमायूं था, ये बाबर था,
This podcast is literally amazing.
है?
मतलब आई मीन मेरा दिमाग बहुत खुल रहा है यार, क्या बात है।
हमने इसको नहीं पढ़ा। और जो हमारे उत्तर प्रदेश की सरकार में मेरे पूर्वज, हमारे पूर्वज नाम की एक पुस्तक थी जिसको भारत के बच्चे अपने स्कूली शिक्षा में पढ़ते थे कि ये हमारे पूर्वज थे, असली पूर्वज, उसको सरकारों ने हटा दिया। आज नहीं है। कभी हमारे पिताजी जब पढ़ते थे तो उन्होंने पढ़ी, आज नहीं है, क्योंकि बर्बाद कर देना है ना, पढ़ लेगा।
मैंने भी थर्ड फोर्थ में था मैं, सरस्वती शिशु मंदिर में पढ़ता था, थर्ड फोर्थ की बात है, उसमें ये पढ़ाई गई थी महाभारत, महाभारत रामायण ऐसी बुक्स थी।
हाँ हाँ, उसमें थी ये किताब, उसमें उसमें पढ़ाई गई होगी। अब तो बोले कि जो गीता पढ़े वो तो पंडित।
<laughs>
कोई लड़की छोटे कपड़े पहन ले देन शी इज मॉडर्न. आप किसी इवेंट शो में जाओ दिल्ली के अंदर धोती कुर्ता पहन करके अपनी कल्चर को प्रेजेंट करने के लिए, तो आपको कहेंगे पंडित, पंडित जी हैं।
भैया जी हैं, पंडित जी हैं, सही बात है, सही।
मतलब कोई लड़की पहन रही है इस तरीके के कपड़े, she is wonderful, but if you are wearing dhoti and kurta then you are pandit.
hmm.
ये जानबूझ के इंफीरियर दिखाने के लिए कि पंडित मतलब इंफीरियर, और भगवत गीता जो पढ़े इसका मतलब सब छोड़ दे।
हम्म। हम्म। वैराग्य।
योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का उपदेश रणभूमि में खड़े होकर के इसलिए दिया कि सब छोड़ना है, या इसलिए दिया कि ये सब पाना है। जब शांति का संदेश लेकर के गए दुर्योधन के पास योगेश्वर भगवान से कि चलो ज्यादा ना दो, पांच गांव ही दे दो, युद्ध तो नहीं होगा, इतने लोग तो नहीं मरेंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो क्या कहा दुर्योधन ने? सूच्याग्रम नैव दास्यामि बिना युद्धे न केशवा, एक सुई के बराबर जमीन नहीं दूंगा बिना युद्ध के।
बिना युद्ध के।
युद्ध तो करना पड़ेगा।
क्या बात है।
और उसी युद्ध में जब देख रहा है अर्जुन के सामने तो मेरे संबंधी खड़े हैं, तो विक्षिप्त हो गया मन, आंसू निकलने लगे, हाथ कांपने लगे।
हम्म।
तो कृष्ण ने क्या कहा, हाँ क्या लेकर आए थे, क्या लेके जाना है, क्यों व्यर्थ की चिंता करते हो, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा वो अच्छा होगा, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाना है, छोड़ो। नहीं, ऐसा नहीं कहा, लड़ो, हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जीत्वा वा भोक्ष्यसे महीम, ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापम वाप्स्यसि।
हम्म।
युद्धाय कृत कौन्तेय, ये कहा युद्ध करो, अगर मर जाओगे तो स्वर्ग को प्राप्त होगे क्योंकि धर्म की रक्षा में मर रहे हो, और अगर जी गए तो ये पूरा संसार भोग करोगे, लेकिन अनासक्त भाव से। क्या पंडित बनने के लिए, क्या सन्यासी बनने के लिए गीता का उपदेश दिया, या चीजों को होल्ड करने के लिए, किंगडम को लेने के लिए छीन करके अधिकार लेना?
नहीं, सही बात। ये हर जगह पे इम्प्लीमेंट होता है, चाहे बिजनेस की बात करो, चाहे आप लाइफ की बात करो, हर जगह पे।
हाँ, लेकिन लोगों को क्या बताया गया कि भगवत गीता पढ़ लेगा तो ये सब चीजें छूट जाएंगी और तू वैरागी हो जाएगा।
पंडित बन जाएगा तू। हम्म। छूट जाएंगी। सच में।
ये घरों में, हाँ।
ये ये हमारे घरों में ही है, ऐसा नहीं है कि बाहर है। हमारे खुद के घर में ये बोला जाता है कि महाभारत नहीं रखनी, महाभारत रखने से महाभारत होता है घर में।
हाँ। हाँ, और रखनी भी है तो पढ़नी नहीं है, लाल कपड़ा बांध करके जय भगवद गीते जय जय भगवद गीते।
ठीक है, पढ़नी नहीं है, लाल कपड़े में लपेट के रख।
एक व्यक्ति थे, बोले हम पाकिस्तान से आए थे हमारे दादा, और भगवद गीता थी हमारे पास। वो जब अपने ऑफिस जाते थे तो प्रणाम करके जाते थे,
हम्म।
और उनके पुत्र यानी मेरे पिता जो जाते थे तो वो भी प्रणाम करके जाते थे।
तो मैं भी जाता हूँ,
अब मैं भी प्रणाम करके जाता हूं, और मैंने अपने बेटे को शिक्षा दी है कि वो जब जाए तो वो भी प्रणाम करके जाए। तो किसी ने उनसे ये कहा कि अबे कब तक प्रणाम करते रहोगे, इसको खोल के पढ़ना भी है, पढ़ लो, इसको पढ़ो, इससे सीखो, सिर्फ प्रणाम करके काम नहीं चलेगा।
पढ़ लो ना, पढ़ लो ना। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य यही रहा कि हम आरती करते रहे, अपने ग्रंथों की पूजा ही करते रहे, हमने उनको पढ़ा नहीं।
हम्म।
लाल कपड़े में बांध के लपेट के रख दिया। पढ़ना बहुत ज़रूरी है।
इतना कुछ आपने बताया, आप ये भी बताओ जातिवाद और जो हमारे डिविजन्स हुए हैं, जातिवाद के डिविजन्स हुए हैं, आप देख ही रहे हैं आप, ठीक है, वर्ण में इतने डिविजन्स हुए हैं, तो इस डिवीज़न की जड़ कहाँ है?
हम्म हम्म हम्म
और एक चीज़ आपने बोली कि जैसे हमें किसी ने बोला और हम थोप के चले गए, इंडियंस बोला, अब इंडियंस का मतलब जो है बाहर के देशों में यही होता है, जैसा हिंदू का आपने बताया।
हम्म। हाँ इंडियंस का मतलब ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी में है कि those who are outdated old fashion अवैध संतानें अवैध संतानें समझते हैं?
हम्म। old fashion, हाँ मतलब नाजायज़।
नाजायज औलादें। क्यों नाजायज?
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि क्रिश्चियन लॉ के अनुसार जो शादी चर्च में नहीं हुई है, वो मान्य नहीं है।
हम्म ओ हम्म।
अब हम लोग तो चर्च में शादी कर नहीं रहे, भारतीय संस्कृति में तो फेरे हो रहे हैं, यज्ञ हो रहा है, अनुष्ठान हो रहा है तो इसका मतलब उनकी दृष्टि में हम अवैध हैं। जो हमने शादी करी वो अवैध, और जो हमारे बच्चे होंगे वो अवैध।
तो इंडियंस, और वो हमने ले ली।
तो वो इंडियंस, वो हमने ले ली। Yes I am proud to be Indian अब आप देखो अमेरिका का कोई अंग्रेज़ी में, जर्मन में, रशियन में कोई और ट्रांसलेशन है?
क्या बात।
दुनिया की किसी भी भाषा में अमेरिका को कुछ और कहते हैं, रशिया को कुछ और कहते हैं, यूक्रेन को कुछ और कहते हैं, कनाडा को कुछ और कहते हैं, जापान को कुछ और कहते हैं, लेकिन भारत में सरकारी गाड़ियों पे लिखा है भारत सरकार और नीचे translation government of India. What is this? What what is this nonsense? Bharat का ट्रांसलेशन अंग्रेजी में इंडिया कैसे हो सकता है? भारत मतलब भा प्लस रत, भा मतलब ज्ञान और रत मतलब लिप्त। जो लोग ज्ञान में लिप्त वो भारत में रहते हैं, वो भारत है और उनको भारतीय कहते हैं। आर्यवर्त, आर्य मतलब क्या? श्रेष्ठ। इसलिए वेद में कहा कि इंद्रम वर्धंतु अप्तुरहा अपाघनंतो रावणा कृण्वंतो विश्वम आर्यम। क्या ये कहा कृण्वंतो विश्वम इंडियन, कृण्वंतो विश्वम हिंदू, कृण्वंतो विश्वम मुसलमान, कृण्वंतो विश्वम ईसाई, बौद्ध, यहूदी? नो, कृण्वंतो विश्वम आर्यम। विश्व को मेक दिस वर्ल्ड नोबल, श्रेष्ठ। दो ही लोग हैं इस दुनिया में, एक श्रेष्ठ और एक दस्यु, एक श्रेष्ठ और एक निकृष्ट। श्रेष्ठ बनाने का संदेश दिया।
हम्म
मानव मनुर्भवा, मनुर्भवा क्या है? मनुष्य बनो, मननशील बनो।
हम्म
ये नहीं कहा कि हिंदू बनो, मुसलमान बनो, किसी के गर्दन पे तलवार रखो और उसको कहो पढ़ भगवत गीता, पढ़ वेद, और अगर नहीं पढ़ेगा तो तेरी गर्दन वो हम अलग कर देंगे।
हम्म
ले दस किलो आटा, नहीं है तेरे घर में भोजन, ले बीस किलो चावल, बन हिंदू, बन सनातन धर्मी। क्या आज तक के इतिहास में एक केस उठा करके दिखाओ कि किसी भी बाहर के आए व्यक्ति को या किसी भी नॉन सनातन धर्मी को, वैचारिक जो नॉन सता, नॉन सनातन धर्मी है, जो सनातन में विश्वास नहीं रखता, उसको इस प्रकार से जोर जबरदस्ती या लालच दे करके सनातन धर्मी बनाया गया हो। आप ऋषिकेश में जाइए, आप वृंदावन में जाइए, आप मथुरा में जाइए, आप बनारस में जाइए, आप प्रयागराज में जाइए, अनेक अनेक लोग मिलेंगे जो स्वेच्छा से भारत में आए हैं। एक लेडी से मैं मिला जो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई थी, इंटरनेशनल बैंक्स में नौकरी की हुई थी, लेकिन वो व्यक्ति साड़ी में मुझे दिखी तो उन्होंने मुझे अपनी ओर आकर्षित किया।
क्या बात है।
तो मैंने बोला आप ऐसे कैसे? बोली मैं लंदन में रहती थी।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा पढ़ाई? बोली ऑक्सफोर्ड में करी। आप देखो ना जेएनयू में पढ़ने के लिए मा, मारा मारी है डीयू में एडमिशन लेने के लिए मारा मारी है बीएचयू में एडमिशन लेने के लिए मारा मारी है और वो ऑक्सफोर्ड दुनिया का सबसे बड़ा शिक्षण संस्थान है।
हम्म।
ऑक्सफोर्ड स्टैनफोर्ड कैम्ब्रिज और हार्वर्ड ये चार नाम ज़्यादा चलते हैं।
सही बात है।
उनमें से ऑक्सफोर्ड में वो पढ़ती थी तो मैंने कहा ऑक्सफोर्ड की महिला विदेशी महिला लंदन की महिला भारत जैसे विकासशील देश में क्या कर रही है? वो हमसे पचास साल आगे हैं। वहाँ से छोड़ करके इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ट वो यहाँ क्या कर रही है? और नंगे पैर साड़ी में सफेद क्या कर रही है? और हिंदी बोल रही है संस्कृत बोल रही है। बोली कि मैं लंदन में एक बार किसी ध्यान केंद्र में भटकते हुए पहुँच गई और पहुँचने के बाद मैंने बोला कि ये पद्धति आई कहाँ से? तो मुझे बताया गया कि ये पद्धति का उदय भारत से हुआ।
हम्म।
तो मेरी इच्छा हुई उस देश में जाने की। तो मैं जब भारत में गई और दिल्ली पहुँची तो एक सरदार जी बस चला रहे थे सरकारी।
जी।
तो उन्होंने मुझे बहुत प्रेम से आमंत्रित किया और अपने सीट के जस्ट बगल में बिठाया कि आप आइए प्लीज़ बैठिए, स्वागत किया।
हम्म।
वेलकमिंग, हॉस्पिटैलिटी, वेलकम, बैठिए। मैं बहुत खुश हुई, मैंने कहा भारत के लोग कितने अद्भुत हैं। मैंने बोला ये तो सामान्य बात है।
हम्म अच्छे हैं।
बोली नहीं, आप हमारे देश में यदि किसी से पूछे hello brother can you please tell me what is the time right now, तो वो टाइम बाद में बताया, oh I am not your brother, I am not your sister, why did you call me brother, मैं तेरा भाई नहीं हूँ भाई, मुझे भाई क्यों कहा?
हाँ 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 हाँ।
और यहाँ पर मेरी ना जान ना पहचान, और आओ मेरे मेहमान, ये वाली परंपरा।
हाँ।
लोगों के पास सिर पर छत नहीं है, झुग्गियों में रहते हैं, लेकिन झुग्गियों वाले ने मुझे कहा आइए प्लीज कम हमारे घर में भोजन कीजिए।
प्लीज कम।
बोले हमारे यहाँ झुग्गियां तो दूर दूर तक देखने को नहीं मिलती, फाइव स्टार जैसे लोगों के घर बने हुए हैं, बंगले बने हुए हैं, गाड़ियां इतनी है, संपदा इतनी है, लेकिन लोगों में प्रेम नहीं, करुणा नहीं है, आपस में सौहार्द नहीं है, पड़ोसी पड़ोसी को नहीं जानता, किसी में आपस में अगर किसी के घर में हल्का सा कुछ धार्मिक अनुष्ठान चल रहा हो तो पुलिस को बुला देते हैं, पुलिस पकड़ के ले जाती है।
प्रेम नहीं है।
हमारे यहाँ ऐसा माहौल है। तो मैं जब भारत में आई तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि यार इनके सिर पे छत नहीं है लेकिन इनकी समर्पण देखो।
अरे बाप रे।
फिर मैंने बोला कि इसको सीखना है, और उस महिला ने जिसने ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और इंटरनेशनल बैंक्स में नौकरी करी, बोली पैसा इतना था कि खर्च नहीं कर सकते, इतनी दौलत थी हमारे पास, लेकिन मैं यहाँ आ गई और फिर दसवीं से शुरुआत करी, भा टेंथ से Sanskrit tenth, twelfth Sanskrit, graduation Sanskrit, post graduation Sanskrit and then PhD in Sanskrit.
हम्म। टेंथ से पढ़ना शुरू किया। My God, क्या बात है यार।
और ग्रेजुएशन से लेकर के पीएचडी तक वो गोल्ड मेडलिस्ट रही।
ये इसकी आपने वीडियो बनाई है इनकी?
वीडियो भी बनाई।
हम ज़रूर इसको डाल देंगे या तो डिस्क्रिप्शन में या कहीं पर।
हाँ, लूसी गेस्ट नाम था उस महिला का, लूसी गेस्ट।
लूसी गेस्ट।
अब हो गई साध्वी दिव्य प्रभा। एक दिन मैंने उनको फोन करा ऐसे ही अभी दस दिन पहले, मैंने बोला माता जी कैसी हैं? वो हिंदी बोल रही है, धारा प्रभा मैम तो आपसे हिंदी में बात करें, वो संस्कृत में कर रही हैं, संस्कृत में संवाद, संस्कृत में उन्होंने लोगों को संदेश दिया, प्योर संस्कृत।
वाओ।
हम और आप तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में हिंदी नहीं बोल सकते।
नहीं वो
वो महिला लंदन से आके संस्कृत बोल रही है और अभी वो बनारस में गुरुकुल चलाती है जहाँ भारतीय बच्चे पढ़ते हैं वेद। अब आप देखो, एक विदेशी महिला भारत में आके भारतीय लोगों को पढ़ा रही है वेद, दर्शन, उपनिषद, जो हमें विदेशियों को पढ़ाने थे। जैसे हमने पहले नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, वैशाली जैसे विश्वविद्यालयों में पढ़ाया, वो तो नेस्तनाबूद हो गया, नष्ट हो गया, खत्म हो गया, संहार हो गया उसका। अब विदेशी आकर के यहाँ गुरुकुल संस्कृत के खोल के कह रहे हैं, लो हम तुम्हें पढ़ाने आ गए, तुम भूल गए थे ना, अपनी संस्कृति से विमुख हो गए थे, हम पढ़ाने आ गए। उनने इतना पढ़ा।
गजब।
एक ऐसी महिला स्टैनफोर्ड की मिली, वो भी ऐसी गंगा जी के पास आई, बोला मेरे जीवन बदल गया और फिर मैं वापस नहीं गई कभी। दुनिया घूम ली लेकिन घूम के फिर भारत आई। पहाड़ों में जाती तो देखा एक महिला है बूढ़ी, सिर पे ढो रही है लकड़ियां, दूर चलना पड़ रहा है, खाने को भोजन नहीं है। वो माता जी कैसी हैं? सब भगवान की कृपा है, सब भगवान की कृपा है। और हमारे अमेरिकन से पूछो किसी से जाके कैसे हैं, बोले दर्द यहाँ है, दर्द वहाँ है, ये समस्या वो समस्या, ये वो।
Life is hell
बोले वहाँ समस्या है और यहाँ लोगों पे कृपा है, वहाँ कंप्लेन है और यहाँ कृपा है। ये भारत और हमारे देशों में अंतर है। उस महिला और वो हो गई अब साध्वी भगवती सरस्वती। हॉलीवुड से सफ़र शुरू किया, अब हिमालय में आके उनका सफ़र अंत हुआ।
my God बहुत बढ़िया।
Hollywood to Himalayas उन्होंने बायोग्राफी लिखी। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। अब अब मेरे को बताओ, क्या इनके कंधे पर किसी ने बंदूक रखी थी कि Lucy Guest come and teach us Vedas?
नहीं रखी।
किसी ने कहा था? नहीं, स्वेच्छा से आई। साध्वी भगवती सरस्वती को किसी ने नहीं कहा, बैन को किसी ने नहीं कहा कि स्विट्जरलैंड से चलो पैदल और भारत की यात्रा तय करो। बैन स्विट्जरलैंड से पैदल चला, चार साल चलता रहा, अट्ठारह मुल्क पार करके भारत पहुंचा। और मैंने पूछा कि बैन बाबा कल जब हरिद्वार कुंभ में आए तो कहाँ रुके थे? बोला कहाँ रुका था? आसमान के नीचे और गंगा के ऊपर।
क्या बात। अरे।
मैंने कहा मुझे तो लगा आप किसी होटल में रुके। मैंने नहीं नहीं, गंगा किनारे सो गया था मैं। और चेहरे पे इतनी शांति, इतना वात्सल्य, इतना प्रेम कि कोई भी देख करके अकस्मात आकर्षित हो जाए। उस व्यक्ति ने अपनी किताब लिखी two little wandering monk and inner journey.
हम्म।
फिर उसमें मेरा जिक्र किया, बोला कि मुझे एक व्यक्ति मिले, मैं चार साल पैदल चलता रहा, किसी ने मुझ में विशेषता ही नहीं देखी, मैं चले जा रहा हूँ चले जा रहा हूँ, किसी ने पूछा भी नहीं कि कौन है, ना किसी ने बात करने का प्रयास किया।
हम्म।
एक हर की पौड़ी पर अकस्मात पहुंचा और एक नौजवान मिले Gautam Khattar, उन्होंने मेरे साथ संवाद किया, पूरी दुनिया मुझे जान गई बैन बाबा के नाम से। फिर उन्होंने किताब दी,
तो आपने वो पॉडकास्ट या इंटरव्यू किया उनका?
सबसे पहला मैंने किया। उसके बाद नेशनल मीडिया उनके पास आई।
क्या बात है।
पहले आज तक को नहीं दिखा, जी न्यूज़ को नहीं दिखा, न्यूज़ एटीन को नहीं दिखा, टाइम्स नाउ को नहीं दिखा, हिंदुस्तान को नहीं दिखा, किसी को नहीं दिखा।
किसी को नहीं दिखा।
फिर बाद में सब आए। फिर मेरे पास फ़ोन आए दिल्ली से कि गौतम जी वो आपने इंटरव्यू किया था। मैंने कहा वो तो मुझे राह चलते मिल गए थे, ना उनके पास फ़ोन ना उनके पास कुछ, मुझे क्या पता अब कहाँ, वो तो मुसाफिर हैं, कहाँ निकल गए होंगे, अब ढूंढते रहिए आप।
निकल गए ढूंढ लो अब। हाँ।
फिर लोगों ने ढूंढा, क्योंकि बहुत अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेंट और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव उनकी स्टोरी थी, तो लोगों ने किया। तो जातिवाद की जो हम बात कर रहे थे, तो सनातन ने एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसको किसी को जोर जबरदस्ती करियो कि तुम बनो, कोई नहीं ढूंढ पाएंगे आप।
हम्म।
सब स्वेच्छा से आते हैं, प्रेम से आते हैं, पढ़ते हैं और यहाँ के होकर के रह जाते
जातिवाद पे भी और एक इस पे भी कि जैसे पुराण जो आप अभी बता भी रहे थे मुझे, जैसे हमें किसी ने आया, किसी ने थोपा कुछ, हिंदू बताया या फिर इंडियंस बताया, इसी तरीके से पुराणों के साथ भी कुछ छेड़छाड़ हुई है, तो ये मैं बिल्कुल जानना चाहूँगा।
हम्म। हम्म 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 बहुत बड़ी छेड़छाड़ है। पहले पहले मैं जातिवाद पे बताता हूँ आपको।
जी।
आपने कहा बहुत सारे वर्ण हैं, बहुत सारे वर्ण नहीं है, वर्ण केवल चार हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र।
हम्म। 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 हम्म।
योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण की जब भगवत गीता पढ़ेंगे तो उसमें वो कहते हैं चातुर्वर्णमया सृष्टम गुण कर्म विभागशः। ये जो संसार है, ये जो दुनिया है, ये जो भूगोल है, इसमें चार वर्ण हैं और वो चार वर्ण गुण, कर्म और स्वभाव के आधार पर है, ना कि जन्म के आधार पर।
हम्म।
आज इस देश की विडंबना ये है कि सबसे ज्यादा जो झगड़े हैं वो ब्राह्मणवाद, क्षत्रियवाद, शूद्रवाद, इन विषयों को लेकर आपस में हो रहे हैं और वास्तव में इनमें से कोई ना ब्राह्मण है ना शूद्र है। जो जो शूद्र है खुद को शूद्र कह रहा है वो शायद तो क्षत्रिय है, और जो खुद को ब्राह्मण कह रहा है वो कुछ और है। क्यों? क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि मेरे पिताजी के साथ मिश्रा सरनेम लगा हुआ था, मेरे पिताजी के साथ जाटव सरनेम लगा हुआ था, मेरे पिताजी के साथ ठाकुर सरनेम लगा हुआ था, तो मैं ये ये हूं।
हम्म।
आप ब्राह्मण हैं, आप टाइटल, टाइटल से है ना, प्रतिहस्त टाइटल से।
जी। मतलब <laughs> नहीं है, मतलब प्रतिहस्त, हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
आपके पिताजी डॉक्टर थे,
जी।
उन्होंने एमबीबीएस करा, उन्होंने एमडी किया, वो एक बहुत उच्च कोटि के सर्जन थे।
ठीक है, मान लिया।
तो क्या उनके सर्जन होने से, उनके एमडी डॉक्टर होने से मात्र आप डॉक्टर हो जाएंगे?
नहीं, ऑब्वियसली नहीं।
नहीं होंगे ना। कब होंगे? जब आप भी एमबीबीएस कर लेंगे, या आप बीएमएस करेंगे, या आप मेडिसिन के क्षेत्र में कुछ अध्ययन करेंगे, योग्यता प्राप्त करेंगे, तब डॉक्टर बनेंगे ना।
सही बात, बिल्कुल सही है।
तो ऐसे ही आपके पिताजी एक प्रकांड विद्वान ब्राह्मण थे,
हम्म।
लेकिन आपने इस इस बात में ये वाला प्रिंसिपल लागू नहीं किया। वो ब्राह्मण थे तो मैं सिर्फ इसलिए हो गया क्योंकि उनका टाइटल ये था ना, तो मैं भी हो गया।
सही।
नहीं, जन्मना जायते शूद्रः कर्मणा भवेद द्विजः वेद पाठात भवेद विप्रा ब्रह्म जानात इति ब्राह्मणा।
हम्म।
जन्म से प्रत्येक व्यक्ति शूद्र ही पैदा होता है, कर्म से द्विज बनता है, वेद पढ़ने से ब्राह्मण बनता है, ब्रह्म को जानने से ब्राह्मण बनता है, वेद को पढ़ने से विप्र बनता है, कर्म से वो द्विज बनता है।
हम्म।
हमने सोच लिया हम तो ब्राह्मण के परिवार में पैदा हुए, हम तो ब्राह्मण हो गए। अब आप जूते सिलने लगोगे सड़क पे जाकर के तो आप ब्राह्मण कैसे हो गए? और आप जूते सिलने वाले के घर में पैदा हुए और अब आप यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हो गए, तो अब आप जूते सिलने वाले के बच्चे होने के नाते आप कैसे रह गए दलित? अब तो आप हायर रैंक को प्राप्त कर गए ना, कर्म से हो गए ना।
हम्म। कर्म से होता है वर्ण, बिल्कुल सही है।
तो कर्म के आधार पर योगेश्वर कह रहे हैं, वेद कह रहा है, मनुस्मृति कह रही है, शूद्रो ब्राह्मण तामेति ब्राह्मणा शैव शूद्रताम। शूद्र भी ब्राह्मण हो सकता है और ब्राह्मण भी शूद्र हो सकता है।
अगर वो उस तरह की चीज करे।
शूद्र यदि श्रेष्ठ आदर्शों को अपने जीवन में अपनाए तो वो ब्राह्मण हो सकता है, और ब्राह्मण निकृष्ट सिद्धांतों को जीवन में पालन करे तो वो शूद्र हो सकता है। इतनी बात लोगों को मनु की समझ में नहीं आई, ना मनु को पढ़ा, ना मनु को समझा, ना मनु को जाना। और एक लड़की अभी कुछ दिन पहले सिगरेट जला रही है मुंह में और मीट पका रही है और मनुस्मृति हाथ में लेकर के सिगरेट से और उस मीट से उसको जला रही है, मनुस्मृति को।
मनुस्मृति हो, ये वीडियो है,
ये वीडियो है और रोज जलाया जा रहा है। ये आप तो इस पे आकर्षित हो रहे हैं, मतलब आश्चर्यचकित हो रहे हैं ना आप, लेकिन रामायण को फाड़ा जा रहा है।
क्यों? हाँ,
रामचरितमानस को उत्तर प्रदेश में नाना प्रकार के लोगों ने फाड़ दिया सड़कों पे खड़े होकर, कि ये कह रहे हैं कि इसमें तो भेदभाव है।
क्यों
वही लोग कह रहे हैं जिन्होंने ये नहीं पढ़ा, शूद्रो ब्राह्मण तामेति ब्राह्मण ब्राह्मणश्चैति शूद्रताम, जिन्होंने नहीं पढ़ा कि मनु ने क्या कहा है,
समझा नहीं।
नहीं समझा मनु को, मनु को जाना नहीं, और वो पढ़ा जो विदेशी लोगों ने बुलाया और इसमें मिलावट कराई, इंजेक्ट किया और आपके सामने प्रस्तुत कर दिया। आपने एक किताब लिखी,
ठीक है,
ठीक है, कोई भी एक्स वाई जेड किताब आपने लिखी, लिखी कोई अब तक किताब?
हम्म, हाँ मैंने लिखी है, ई बुक लिखी है मैंने, गो डिजिटल, गो डिजिटल।
कौन सी, क्या नाम है? गो डिजिटल, ठीक है। अब गो डिजिटल मार्केट में आ गई, मेरे हाथ में वो गो, गो डिजिटल लग गई।
हम्म हम्म,
मैंने कहा ये आशुतोष बहुत हवा में उड़ रहा है और ये बहुत लोग इसे भी पसंद कर रहे हैं, कितने युवा इसको अपना आइकन मान रहे हैं, खूब पैसा भी कमा लिया, इसको गिराते हैं।
हवा में उड़ रहा है, हाँ इसको जरा, हम्म हम्म हम्म,
चल भाई आशुतोष, आशुतोष की जो ई बुक है क्या, गो डिजिटल, मैंने गो डिजिटल में एक लाइन ठोक दी बीच में
गो डिजिटल, हम्म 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 हम्म
कि वही सबसे ज्यादा डिजिटल मार्केट में चलेगा जो कम से कम कपड़े पहन करके रील्स बनाएगा, जितना नंगा होके नाचेगा वो इस संसार में उतना ही वायरल होगा।
हम्म।
और लोगों को प्रस्तुत कर दी। लोगों ने पढ़ा, उन्होंने कहा यार आशुतोष बड़ा बदतमीज आदमी है, ये तो बहुत, ये तो, ये तो बहुत बेशरम आदमी है।
अब लोगों ने फेड़ फाड़ फूड़ शुरू कर दिया।
अब बताओ आशुतोष का दोष है या किसी, किसी मिलावटी व्यक्ति का दोष है?
हम्म,
आशुतोष ने तो सच लिखा था, कुछ सही सिद्धांत दिए थे, कोई बाहर से आया और उससे चिड़के मारे, उसने लोगों को आशुतोष से विभक्त करने के लिए, विभेदित करने के लिए, विच्छेदित करने के लिए, विरुद्ध करने के लिए उसके सिद्धांतों में मिलावट कर दी। और यही मनु के साथ हुआ, यही श्री राम के साथ हुआ। सौ से ज्यादा रामायण है इस भारत में, सौ से ज्यादा रामायण जो किसी ने भी उठ के खड़े होकर के लिख दी और बोला राम, सीता और लक्ष्मण तीनों बैठ करके जंगल में दारू पीते थे।
जिसमें बोला कि राम जब कहीं चले जाते थे तो लक्ष्मण और सीता आपस में उनका कुछ अफेयर था।
भाई यार।
सौ से ज़्यादा रामायण लिख, लिखी है।
ऐसी चीजें लिखी हुई हैं रामचरितमानस में, रामायण में, अपनी रामायण।
रामचरितमानस में नहीं, लोगों ने अपनी रामायण लिख दी। अपनी रामायण, सच्ची रामायण के नाम से किताब लिख दी एक व्यक्ति ने। सच्ची रामायण के नाम से एक व्यक्ति ने किताब लिख दी और लोगों में प्रचारित कर दिया।
अच्छा, ये सब मुझे पहली बार पता चल रहा है कि ऐसा सब भी हुआ है।
सच बात है, सौ से ज़्यादा रामायण होंगी आप खोजेंगे तो। सच्ची राम, नाम दे दिया सच्ची, कोई भी बोलेगा अरे टाइटल सच्ची रामायण, इसको पढ़ना चाहिए। अब जब उसको पढ़ेगा तो उसमें क्या पढ़ेगा?
उसे सच्ची लगेगी।
उसको उसको लगेगा अच्छा राम तो यार बड़े खराब आदमी थे, क्योंकि लोगों को फिल्टर नहीं लगा हुआ है माइंड में कि क्या सही है क्या झूठ है। स्वामी रामदेव ने बोला कि पेरियार जो राम को गाली देने वाला था, अगर ये मेरे सम, समय में होता तो इसको सौ जूते मारता।
वही बात है। हम्म।
उस स्वामी रामदेव के खिलाफ इस देश के हजारों लाखों लोग खड़े हो गए कि स्वामी रामदेव ने पेरियार को ऐसे कैसे कह दिया, जिसने राम को गाली दी, जिसने हमारे महापुरुषों को गाली दी, जिसने हमारे देवी देवताओं को गाली दी।
कौन था ये पेरियार?
मकबूल फिदा हुसैन एक नाम का व्यक्ति था, वो देवी देवताओं की नंगी तस्वीरें बनाता था।
भाई रहन तो यार, रहन नहीं झेला जा रहा है, सुन नहीं पा रहा मैं।
सच्ची बात है। और उसको इस भारत की सरकारों ने पद्मश्री और पद्म भूषण जैसे पुरस्कारों से अलंकृत किया। इससे बड़ा देश में क्या दुर्भाग्य हो सकता है? और अपने लोगों की उनने बड़ी पवित्र तस्वीरें बनाई। और हिंदू, तथाकथित हिंदू, सनातन धर्मियों के पूर्वजों की, देवी देवताओं की ऐसी अभद्र चित्र बनाए, उसको देश ने सम्मानित किया सरकारों ने कि वाह क्या काम किया।
<laughs> तथाकथित।
अब जब वो चीजें प्रकाश में आई तो वो आदमी इस देश से फरार हो गया, बाहर भाग गया, पकड़ में नहीं आया। तो कहने का तात्पर्य है, अब जातिवाद पे जो मैं बोल रहा था, तो ये वर्ण व्यवस्था तो गुण कर्म स्वभाव के अनुसार है। जातिवाद कहाँ से आया? अंतिम जनगणना हुई 1931 में जाति के आधार पर, उसमें 4000 से ज्यादा जातियां हैं 1931 में, गुलाम भारत के समय में।
जी।
हर्बर्ट रिसली नाम का एक व्यक्ति जो इस देश में सेंसस कमिश्नर बन के आया, उनने इन जातियों का विभाजन किया, 4000 जातियों का।
हम्म।
और आप जान करके हंसेंगे कि इस जातियों के विभाजन में क्या लॉजिक लगाया उसने, कि जिसकी नाक जितनी चौड़ी उसको उतने ही नीचे कैटेगरी में रखो, और जिसकी नाक जितनी पतली उसको उतना ही ऊपर कैटेगराइज करो।
अरे। पतली। <laughs>
देखो अब आज वही जातियां आप समाज में देखोगे तो 6000 से ज्यादा जातियां हैं।
ये जातियाँ वो होती है ना, ओबीसी, ये एसटी एससी ये वाली, ये जो जनरल, ये वो क्या होती है जातियाँ, होती क्या है?
ये तो ये तो कैटेगरीज हो गई डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से कैटेगरी, S C, S T, O B C, general और फिजिकल डिसेबल, और एक है अब E W S, इकोनॉमिक वीकर जाति जो वास्तव में है वो कुछ अलग है।
ठीक है। ठीक है। हाँ। ठीक है। जाति होता क्या मेरे को नहीं अंदाजा।
इन्होंने जाति को ऐसे विभाजित किया, चार हज़ार उस समय बना दी, अब वो छह हज़ार हो गई, और इस आधार पे बनाई, नाक के आधार पर उनको ऊपर से नीचे रख दिया।
ठीक है। जाति मिल गई। ठीक है।
लेकिन आप वेद उठा करके देखो, आप दर्शन उठा करके देखो, आप उपनिषद उठा करके देखो, एक भी sanatan dharma के ग्रंथ में कहाँ लिखा है कि ये तेली है, ये चमार है, ये ये गुज्जर है, ये जाट है, ये बनिया है, ये मराठा है, ये भंगी है, ये यादव है।
अच्छा ये होती है जाति, समझ गया।
कहाँ है एक भी ग्रंथ में? और कहाँ है कि जा तेली ऊपर है, धोबी नीचे है, बनिए ऊपर है, या ब्राह्मण नीचे है, शूद्र ऊपर है।
नीचे बस सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। और उसमें भी नाक का विभाजन अगर कर रहे हो तो एक बंदे की नाक देख के पूरी जाति, अच्छा हर एक जाति से पांच हजार लोग,
पाँच हजार लोगों पर शोध किया, टोटल उनने ओवरऑल पाँच हजार लोगों पर शोध किया।
अच्छा, और वो पूरी दुनिया में बांट दी,
और पांच पूरी दुनिया में नहीं, भारत में, दुनिया से क्या मतलब है, हाँ भारत में उसको विभाजित कर दिया और हमने मानना पड़ा लोगों को।
मतलब हाँ, मतलब पूरी भारत में बांट दिया। और मानना पड़ा लोगों को।
अब जाति क्या शब्द है? जाति जो शब्द है सांस्कृतिक दृष्टि से, शास्त्रीय दृष्टि से, सामान लिंग आख्या इति जाति, समान प्रसवात्मका इति जाति। समान रूप से जो प्राणी प्रसव करते हैं उनकी एक जाति होती है। अब प्रसव मतलब बच्चा पैदा करना।
प्रसव, ठीक है।
जैसे एक व्यक्ति धोबी है और एक व्यक्ति तेली है, या ये मान लीजिए एक व्यक्ति पंडित है और एक व्यक्ति शूद्र है।
हम्म हम्म हम्म।
अब बताओ ऐसा कहीं है क्या पंडित तो नौ महीने के सिस्टम के बाद पैदा हो रहा है सीधा शरीर, और जो शूद्र है उसकी माँ अंडे दे रही है, या पंडित की माँ अंडे दे रही है और शूद्र की माँ एक साथ दस बच्चे पैदा कर रही है।
मतलब मनुष्य एकमात्र एक जाति है,
समान जो रूप से प्रसव प्राणी करते हैं वो एक जाति है। तो मनुष्य एक जाति, इसकी दो उपजाति स्त्री और पुरुष।
एक जाति।
चिड़िया की एक जाति जो अंडे देती है, सांप की एक अलग जाति, घोड़े की एक अलग जाति, कुत्ते की एक अलग जाति।
ओ वेरी डीप।
सामान प्रसवात्मका इति जाति।
ये कहाँ लिखा हुआ है?
शास्त्रों में आप उठा करके जब देखेंगे तो आपको ये परिभाषाएं मिलेंगी। और वर्ण की मैंने बता दी, लेकिन उनने क्या करा, उनने कहा इनको विभाजित करो, डिवाइड एंड रूल, तोड़ो इनको, अलग अलग खंड खंड में विभाजित करो, और खंड खंड में जब विभाजित कर दोगे तो ये एक दूसरे से लड़ेंगे।
लड़ेंगे, वही हो रहा है।
और आज आप देखो दिल्ली में हजारों गाड़ियां चल रही हैं, किसी के पीछे लिखा है जाट, किसी के पीछे लिखा है गुज्जर, किसी पे किसी के पीछे लिखा है ब्राह्मण, किसी के पीछे लिखा है पंडित।
प्राउड ब्राह्मण, हाँ,
पंडित कोई शब्द नहीं है, पंडित तो मूर्ख को कहते हैं, गधे को।
पंडित होता है, मैं भी हट है। <laughs>
पंडित मतलब गधा। पंडित एक असली शब्द है, पंडित। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत आत्मवत भूतेषु पश्यति स पंडिता, जो दूसरे की स्त्री को मातृवत देखे, जो दूसरे के पड़े हुए धन को पत्थर के समान देखे, वो पंडित है। ये पंडित कहाँ से आया? इतना मतलब लोगों ने तोड़ मरोड़ के चीजों को प्रस्तुत कर दिया कि पूछिए मत। इतनी मिलावट कर दी कि हमने उसको प्रमाणिक रूप से मान लिया कि हाँ हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण हैं हम हम हाँ अलग अलग है, सबने अपना अपना बना लिया ना।
ब्राह्मण ऐसे भी लिखते हैं ब्राह्मण। ब्राह्मण नहीं ब्राह्मण। हम्म।
अब उसी से पूछो कि चलो एक गीता का श्लोक सुनाओ, अब I don't know, I don't know. अच्छा ताता थैया करके दिखाओ। हाँ, और राधा बड़ी सेक्सी, और राधा बड़ी ये, और राधा बड़ी वो, और राधा बड़ी ये, मधुबन में राधिका नाची, उल्टे सीधे गाने, और एक गीता का श्लोक नहीं आता।
हम्म
आपने देखा होगा इन कथाओं में, इन मंचों में, इन पंडालों में, इन शोभा यात्राओं में कृष्ण और गोपी बनकर के डांस कर रहे हैं, धना धिन धा, धिना धिन धा।
हम्म।
लेकिन उस कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया। तुमने एक भी इस प्रकार के कार्यक्रम में कहीं दिखाया कि रथ पे अर्जुन विषाद योग कर रहा है और कृष्ण उसे उपदेश दे रहे हैं और जनता उसको बैठ के देख रही है?
अरे आज तक नहीं हुआ।
लेकिन हर मंच पे आपको कृष्ण नाच रहे हैं। मधु छलिया का भेष बनाया, शाम चूड़ी बेचने आया। शाम को कितना नीचा दिखाया, चूड़ी बेचने आया। मतलब वो कोई क्या है, वो कोई जोकर है? चूड़ी बेच रहा है शाम। शाम कोई जोकर है? शाम कोई मतलब एक आज की देसी भाषा में कोई लड़की बाज आदमी है कि जो वो नहाती हुई स्त्रियों के कपड़े उठा करके पेड़ पे चढ़ गया और उनसे कह रहा है कि बाहर आओ मैं तुम्हें देखूंगा। ऐसा है शाम। ये लोगों ने दिखाया, शाम को बदनाम किया, राम को बदनाम किया, हनुमान को बदनाम किया, हमारे इस प्रकार से लोगों को बदनाम किया और अपने ही लोगों ने किया। अगर कुछ चीजें इंजेक्ट हुई थी तो आपको उसको हटा करके बाहर फेंकना था।
पता भी नहीं चला ना लोगों को।
हाँ,
इंजेक्ट हुई कैसे ये बताओ आप।
हम्म,
इंजेक्ट हुई कैसे?
बुलाया अंग्रेजों ने स्पेशलिस्ट लोगों को। आज पुराणों में इतनी मिलावट है कि आप उसको पढ़ नहीं सकते, इतनी मिलावट है। शिव पुराण में मिलावट, विष्णु पुराण में मिलावट, भागवत पुराण में मिलावट। पुराण में तो इतनी मिलावट है कि अब असल और नकल का कुछ भेद ही नहीं पता चला, इतनी मिलावट है। शिव पुराण पढ़ोगे शिव श्रेष्ठ है, बाकी सब उसके दास हैं। विष्णु पढ़ लो विष्णु श्रेष्ठ है, बाकी सब दास हैं।
<laughs>
कृष्ण पढ़ लो कृष्ण श्रेष्ठ है, बाकी सब दास हैं। कृष्ण कृष्ण ने कुब्जा के साथ संभोग किया, भागवत पुराण।
ये मेरे लिए भी बहुत बड़ी कंफ्यूजन थी ये। ये बहुत
फिर आप जाएंगे ब्रह्मा जी के विषय में, तो ब्रह्मा ने अपनी पुत्री सरस्वती के साथ व्यभिचार किया, बलात्कार किया, रेप किया। इस प्रकार किसने भर दी? बाहर के लोगों को बुलाया गया। और इस देश में आप जानकर के आश्चर्य करेंगे, अंग्रेजों ने स्पेशलाइज्ड कमीशन बनाए, कमीशन कि उस कमीशन का यही काम है कि इसमें मिलावट कर।
इनके स्क्रिप्चर्स में मिलावट करो।
आज आज आपने सुना होगा वुमेन कमीशन। वुमेन कमीशन का क्या नाम है? कि वो वुमेन सेफ्टी पे ध्यान देगा, है ना। यूथ कमीशन का क्या क्या काम है? युवाओं के मुद्दे पे ध्यान देगा।
हम्म।
कमीशंस बने हुए हैं सरकारों में।
हम्म।
उस समय विलियम हंटर को बुलाया गया, जो संस्कृत का विद्वान था, जो संस्कृत भाषा को पढ़ करके सीधा अंग्रेजी में ट्रांसलेट करता था।
हम्म। ओ।
अब अंग्रेजों की तो औकात नहीं थी कि वो संस्कृत पढ़ लें, समझ पाएं। तो एक व्यक्ति को पकड़ा, उसको कहा तुम संस्कृत जानते हो, हम तुम्हें पे करेंगे, इसको ट्रांसलेट करो, हम समझे समझे समझे। फिर इसके बाद अच्छा इसमें तो इतने श्रेष्ठ सिद्धांत हैं, चलो इसमें इंजेक्शन लगाओ, मिलावट करो, उल्टी सीधी चीज़ें भरो, और भर के समाज में प्रस्तुत कर दी। और आज भी हम उसको कंधे पर ढो रहे हैं, कंधे पर।
और वो सारी जो असली वाली थी वो सारी जला दी, खत्म।
वो तो आपने नहीं सुना, नालंदा विश्वविद्यालय को छह महीने तक जलता रहा, नौ मंजिला इमारत, नब्बे लाख से ज्यादा पुस्तकें।
बा याद आ गया। हम्म।
खिलजी आया और उसने उसको जला दिया। और क्यों जलाया? खिलजी बहुत बीमार पड़ गया, मरने की हालत में आ गया, कोई नीम हकीम उसको ठीक नहीं कर पाया। तो किसी ने बोला कि नालंदा में आचार्य राहुल भद्रसेन है, आयुर्वेद के प्रकांड पंडित विद्वान, वो शायद आपको ठीक कर सकते हैं। उनने कहा अच्छा चलो बुलाओ उनको। रा, राहुल भद्रसेन को बुलाया गया। जब बुलाया गया तो खिलजी ने पहले शर्त रख दी कि तेरी दी दवा तो कोई नहीं खाऊंगा, क्योंकि मैं तो हूं पक्का अपने
उसूल होगा, ठीक है।
उसूलों का, संप्रदाय का कट्टर, मैं तो पक्का मुसलमान हूं, आपकी दवा तो मैं खाने वाला नहीं हूं, लेकिन फिर भी ठीक आपको मुझे करना पड़ेगा, और नहीं करा तो मृत्युदंड।
हम्म। हम्म। ये क्या बात हुई यार।
उनने कहा अच्छा ठीक है।
अच्छा।
आचार्य फिर राहुल भद्रसेन कोई सामान्य व्यक्ति नहीं हो तो प्रकांड विद्वान पंडित। उनने कहा ठीक है, आप ही की ट्रिक से ठीक हो जाओगे। उन्होंने एक कुरान ला के दी, बोला आप तो मुसलमान है ना, लीजिए कुरान पकड़िए, कुरान के इतने पन्ने रोज पलटने हैं, रोज पढ़ने हैं। उन्होंने कहा ठीक है, पढ़ने लगा पढ़ने लगा, ठीक हो गया खिलजी, एकदम ठीक हो गया। पता लगाओ कैसे ठीक हो गया, कुरान पढ़ के ठीक हो गया, कैसे ठीक हो? तो पता चला कि राहुल भद्रसेन ने कुरान के पन्नों पे आयुर्वेदिक दवाएं लगा दी थी, और जब वो ऐसे ऐसे करता था, ऐसे भी और श्वास के द्वारा भी अंदर चीज़ें जाती हैं, तो वो औषधियाँ भी अंदर प्रवेश हो गई। और जब वो प्रवेश हो गई, खिलजी ठीक हो गया। उन्होंने कहा इतनी महान संपदा, भारतीय संस्कृति की इतनी महान संपदा मुझसे रहा नहीं जा रहा, कूच कर दिया नालंदा पर, खत्म कर दिया, तोड़ दिया, आचार्यों के हाथ काट दिए, ब्रह्मचारियों को जिंदा भालों की नोक पे लटका दिया गया, वेदों को आग लगा दी, पुस्तकालय को धू धू करके अग्नि के सुपुर्द कर दिया गया। ये हुआ हमारे साथ, और हम उस संपदा को पुनः कभी खड़ा नहीं कर पाए। आज आप उठा करके देखो विश्व के सौ सर्वश्रेष्ठ शिक्षण संस्थानों की सूची, भारत का एक भी नहीं, अमेरिका के पचास। और उस समय नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, इसमें दुनिया के लोग पढ़ने आते थे। आप उठा करके देखो इंडिका में मेगस्थनीज ने क्या लिखा है जब वो भारत भ्रमण करने आया, तो हमको पता चलेगा विदेशों के लोगों ने भारतीय संस्कृति के बारे में अपनी किताबों में भ्रमण करने के बाद क्या लिखा। और और जो आपने पुराणों की बात कही, भारत के लोग सिर दे देते थे, भारत के लोग सिर दे देते थे, खून दे देते थे, प्राण दे देते थे, जान दे देते थे, बोटी बोटी कट जाते थे, कढ़ाई में भारतीय लोगों को तल दिया गया, बीच से चीर दिया गया, गर्दन से उड़ा दिया गया।
स्टंट
क्या क्या प्रताड़ना नहीं झेली भारतीय पूर्वजों ने हमारे। अंग्रेजों ने कहा कि क्या मामला है, मुगलों ने कहा क्या मामला है, इनसे एक जनेऊ का धागा ही तो मांगते हैं, ये धागा नहीं देते, सिर दे देते हैं।
इसके लिए
गुरु गोविंद सिंह जी के दो साहिबजादों को जिंदा दीवारों में चीन दिया गया। जिंदा, आप कल्पना नहीं कर सकते, एक जिंदा व्यक्ति को खड़े होकर के ईंट सीमेंट की दीवारों में चीन दिया गया। और वो छोटे छोटे नौजवान, बारह वर्ष के, चौदह वर्ष के, नौ वर्ष के, आठ वर्ष के, चार साहिबजादे थे, दो को चीन दिया गया।
हम्म।
बोला क्या ये जरा से बच्चे, चलो बड़ा आप जैसा कोई बोध व्यक्ति है, ये तो अबोध है, ये भी नहीं दे रहे, क्या मामला है?
ये भी नहीं दे रहे।
तो शोध करके पता चला कि ये लोग अपने श्रेष्ठ पूर्वजों के गौरवशाली, प्रभावशाली, गरिमामयी, शौर्यशाली इतिहासों को पढ़ते हैं।
हम्म।
और जब ये इतिहासों को पढ़ते हैं तो उनकी रगों में खून उबाल लेने लगता है, ऊष्मा आ जाती है, और ये अपनी संस्कृति के प्रति अगाध श्रद्धावान हो जाते हैं, कट्टर हो जाते हैं, अपने संस्कृति के प्रति समर्पित हो जाते हैं। बोला इस इतिहास को पहले खत्म करो। अब खत्म कैसे करें? बोला इसमें मिलावट करो। फिर मिलावट करी। पुराण क्या था? इतिहास ही तो था। श्री राम का गौरवशाली इतिहास था, श्री कृष्ण का गौरवशाली इतिहास था, विष्णु जी का गौरवशाली इतिहास था, शिव जी का गौरवशाली इतिहास था। तो लोगों से उसको बिल्कुल काट तो नहीं सकते थे, अलग तो नहीं कर सकते थे, लेकिन मिलावट करके लोगों में प्रस्तुत कर दिया। आज आप स्थिति देखो, युवा बोलता है अरे हमारे तो भगवान ही ऐसे, उन्होंने तो अपनी बेटी को नहीं छोड़ा, वो तो रास रचाते थे ना, लड़कियां छेड़ते थे ना कृष्ण, और हम करें तो रासलीला,
तो दिक्कत हम्म।
कृष्ण करे तो रासलीला, और हम करें तो कैरेक्टर ढीला।
कैरेक्टर ढीला।
क्यों भाई?
हम भी तो रोमियो बन सकते हैं, जब हमारे कृष्ण भी तो ऐसे थे। कृष्ण की गीता तो पढ़ो, उस व्यक्ति ने कितना अद्भुत संदेश दिया, वो नहीं पढ़ा। जो मिलावट था वो पढ़ लिया और पढ़ करके बोला, वाह, रास रचैया, माखन चुरैया, बोलो कृष्ण भगवान की जय। ये हुआ हमारे साथ। तो इसको समझने के लिए हमको इसका ओवरऑल अध्ययन करना होगा कि हमारे साथ नाना प्रकार के षड्यंत्र हुए। टीबी मैकॉले ने कहा हाउस ऑफ कॉमन में खड़े होकर के, संसद में खड़े होकर के, कि मैंने इस पूरे भारत का भ्रमण किया by the length and breadth, लेकिन मुझे इस पूरे भारत के भ्रमण के बाद इसमें एक भी गरीब, एक भी दरिद्र, एक भी भिखारी व्यक्ति नहीं मिला। यहाँ सब धन ऐश्वर्यों के स्वामी मिले मुझे, एक भी।
हम्म।
टीबी मैकॉले कह रहा है, संसद में खड़े होकर कह रहा है। और हमने क्या कहा, वेद तो गडरियों के गीत हैं, वेद तो जादू और टोने की किताबें हैं। हमारे दिमागों में भर दिया गया, दिमागों में भर दिया गया। ग्रंथों में जो बात कभी थी ही नहीं उसको स्वीकार कर लिया गया। अब राम को गाली दे दो, कृष्ण को गाली दे दो, हनुमान को गाली दे दो, मनु को गाली दे दो, बस दे दो, कोई कुछ नहीं कहेगा इस देश में। सीता को गाली दे दो।
एक इंसान अगर सीखना चाहता है बिल्कुल जड़ से, बिल्कुल एक मतलब हमारे जो जितने भी लोग देखते हैं तो सब इसी एज के होंगे मेरे ख्याल से, पंद्रह साल से लेके चौबीस साल के बीच में, तो जड़ से समझना चाहता है सारी चीज़ों को।
हम्म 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 हम्म।
इस पॉडकास्ट के इस वीडियो के माध्यम से भी बहुत कुछ सीखा, मैंने खुद सीखा, तो इन्होंने तो पक्का सीखा होगा। कैसे सीख सकते हैं, मतलब वापस से अगर इंजेक्ट करना चाहें अपने अंदर वो सारी चीज़ें?
आप आप शुरुआत कीजिए पहले एक ग्रंथ से।
जी।
महर्षि दयानंद ने इस दुनिया के धार्मिक, अधार्मिक, धर्म के नाम पर धार्मिक, धर्म के नाम पर अधार्मिक 300 से अधिक ग्रंथों को, कुरान को, बाइबल को, तौरेत को, जिंदावस्था को, कबीर पंथ को, नानक पंथ को, यहूदी मत को, इन सबको पढ़ लेने के बाद वेदों को, दर्शनों को, उपनिषदों को, ब्राह्मण ग्रंथों को, इन सबको पढ़ लेने के बाद मनुस्मृति को, इन सबको अध्ययन कर लेने के बाद, सांगोपांग पढ़ लेने के बाद एक ग्रंथ इस दुनिया को दिया जिसका नाम था द लाइट ऑफ ट्रुथ, जिसके आधार पर स्वामी श्रद्धानंद आतंकवादी बना रहे थे,
हम्म। बम बना रहे थे।
बम बना रहे थे। आतंकवादी, जब इस देश में देखो भगत सिंह को आतंकवादी कहा जाता है।
हम्म। पता है क्या होता है, कई बार ना ऐसा भी हो सकता है कि छोटे छोटे क्लिप काट लिए जाएंगे इस पॉडकास्ट के और उसको अलग तरह से दिखा दिया जाएगा, तो इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दिया कि बम बना रहे थे, पीछे का कॉन्टेक्स्ट यूज हो जाए।
हाँ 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 लोग करते हैं ऐसा, बहुत बहुत करते हैं।
करते हैं भाई।
आज ही मेरा एक वीडियो था इसी प्रकार का जिसमें मैंने बोला तुम क्या करते हो, बस तुमको अब तुम्हारे माता पिता ने क्या सिखाया, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, चलो बूंदी चढ़ाओ खाओ, बूंदी चढ़ाओ चढ़ाओ खाओ, शिवलिंग पे जल चढ़ाओ, शनि देव पर सरसों का तेल चढ़ाओ और घर पर लौट करके आ जाओ।
हम्म। तिलक लगाओ, चलो। हम्म।
लेकिन शनि क्या है, शिव क्या है, श्री कृष्ण क्या है, श्री राम क्या है, इसको जानने के लिए ना तुमने कभी प्रयास किया और ना तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें बताया कि बेटा जो श्री राम थे ना वो राजा दशरथ के पुत्र थे और वो भी गुरुकुल पढ़ने गए थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने अपनी धर्मपत्नी का कैसे सम्मान किया, धर्मपत्नी ने अपने पति का कैसे सम्मान किया। आज यदि एक हस्बैंड अपनी वाइफ को करवा चौथ पर सोने का हार ना लेकर के दे तो या तो उसकी बेलन से कुटाई कर देती है या फिर अपने मायके घर भाग जाती है। ये अखबार खोल के देखो, पढ़ने को मिलेंगी, ये वास्तविक खबरें हैं।
बाय।
प्रेमिका ने अपने प्रेमी की की हत्या और पड़ोसी के साथ भागी, और वो माता सीता, सीता माता को वनवास नहीं मिला, भाई लक्ष्मण को वनवास नहीं मिला,
शाबाश। सिर्फ श्री राम को मिला था,
श्री राम को मिला। लेकिन माता सीता ने कहा कि जब आप ही नहीं रहेंगे तो मैं यहां क्या करूंगी, मैं भी आपके साथ वन चलूंगी, कोई बात नहीं, चौदह साल ही तो है, चलूंगी। भाई ने कहा अरे भाई आप तो मेरे प्राण हैं, प्राणाधान हैं, प्राण आधार हैं, मैं आपके बिना नहीं रहूंगा, आपकी सुरक्षा में मैं भी चलूंगा। भाई भी गया। और दूसरी तरफ शजा, मुराद, दारा शिकोह, इन तीनों भाइयों को औरंगजेब ने मार दिया, बाप को जेल में बंद कर दिया, खुद गद्दी पे आसीन होने के लिए। मैं बनूंगा राजा, मैं बनूंगा सम्राट। बाप को जेल में बंद, तीनों भाइयों की हत्या। श्री राम पिता का वचन ना टूट जाए, क्योंकि उन्होंने मां केकई को वचन दिया है, पिता का वचन ना टूट जाए, पिता झूठे साबित ना हो जाए, पिता, पिता की बात झूठी ना हो जाए। पिताजी कोई बात नहीं, मैं जा रहा हूं, आपने मुझे आज्ञा दी है, मैं जा रहा हूं। लोगों ने रोका, प्रजा ने रोका, बोले नहीं। फिर अगले दिन सब लोग गए मनाने के लिए जंगलों में, विश्वामित्र के आश्रम में। बोला नहीं, पिता की आज्ञा का उल्लंघन नहीं, और पिता ने जो वचन दिया वो पूरा करके ही लौटूंगा।
मैं नहीं आऊंगा।
और दूसरा भाई भरत बोला भैया आप चले गए, मैं कैसे शासन करूंगा?
चरण पादुका लेके गए वो,
बोला आप अपनी चरण पादुका दे दो।
वो गद्दी पे रहा,
वो भी तब जब वो बहुत मनाने के बाद नहीं गए।
नहीं गए बिल्कुल।
और भरत की पत्नी, भरत की पत्नी के बारे में कहीं जिक्र अब लोगों में नहीं होता, माता सीता के बारे में वर्णन है, श्री राम के बारे में वर्णन है।
हम्म।
दशरथ ने राजमहल से दूर एक झोपड़ी बना ली दूर एक झोपड़ी, बोला कि यहीं रह करके चलाऊंगा, राजमहल में भी नहीं रहूंगा, यहीं रह करके कंकर पत्थरों में मैं इस शासन को चलाऊंगा, श्री राम के स्मृति चिन्हों के आधार पर श्री राम की सूक्ष्म उपस्थिति में चलाऊंगा।
हम्म। हम्म।
और वो उनकी पत्नी छत पर खड़ी है, सो नहीं रही है, रात के घनघोर काली घटाएं छा गई हैं, अंधेरा चारों तरफ छा गया है और वो खड़ी है राजमहल पे। तो उनकी माँ आई, बोली आप सोई क्यों नहीं अब तक? बोली मैं कैसे सो जाऊं, मेरे पति अभी नहीं सोए हैं भरत। तो बोली तुम्हें कैसे पता? बोले वो देखो, वो दूर जो झोपड़ी दिख रही है उसकी बाती अभी भी जल रही है, इसका मतलब वो अभी काम कर रहे हैं, सोए नहीं है। जब वो बाती बुझ जाएगी तो मैं भी राजमहल में जाके सो जाऊंगी। ये रिलेशनशिप था, ये प्रेम था, ये आपस में एक बॉन्ड था। और आज क्या है? Roses are red, sky is blue, oh my darling I love you. कुछ दिन के बाद अगला वैलेंटाइन आया, पुरानी गर्लफ्रेंड को कहा roses are dead, I have flu, मुझे दूसरी मिल गई, परे हट तू, दूसरी। ये आज का कॉन्सेप्ट है, आज का ये कॉन्सेप्ट है। ये वाला वैलेंटाइन डे किसी और के साथ, पिछले वाला किसी और के साथ, और अगले वाला किसी और के साथ। और ये तो अब ये बात तो बहुत पीछे छूट गई। हग डे इसके साथ, किस डे उसके साथ, प्रपोज डे उसके साथ, वैलेंटाइन डे उसके साथ, और रोज डे उसके साथ, और चॉकलेट डे उसके साथ। सब डे की एक अलग लड़कियां, सब डे के एक अलग लड़के फिक्स हैं। बहुत सारे केसेस में ऐसा हो रहा है। एक साथ चार चार लड़कियों को, चार चार लड़कों को आराम से टैकल किया जा रहा है। ये रिलेशनशिप
हैंडल कर रहा है तेरा भाई।
ये रिलेशनशिप है, ये बॉन्ड है, या ये घोड़ा गधा कुत्ते बिल्ली वाला खेल है?
हम्म।
क्या अंतर है ऐसे रिलेशनशिप में और कुत्ते?
कुत्ते के रिलेशनशिप। सही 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 सही।
कुत्ते ने आज एक के साथ सहवास किया, कल वो दूसरे के साथ करेगा और परसों दूसरे के साथ करेगा। तो what is the difference between the dogs, horses and we human beings? No difference, same ही तो है। बस वो जानते नहीं है, मननशील नहीं है, तो इसलिए वो उस चीज़ को किसी चीज़ का नाम नहीं देते। और हम जानते हैं तो हमने उसको अंग्रेजी में एक नाम दे दिया, लिव इन रिलेशनशिप। बस डिफरेंस तो कुछ नहीं है। तो ये वास्तविक प्रेम और तथाकथित प्रेम, ये दोनों का युद्ध है और इससे हमको इस समाज को बचाना है। इस समाज में देखो ना, अब मानवता कितने बड़े संकट से गुजर रही है। मन में शांति नहीं, दिल में सुकून नहीं, जीवन संतुलित नहीं है, व्यक्तित्व चिंतनशील नहीं है, जीवन में कोई दिशा नहीं है, परिवार में प्रेम नहीं है, समाज में सहिष्णुता नहीं है, दिनचर्या में कोई उपासना नहीं है, भगवान की कोई आराधना नहीं है, करने को कोई साधना नहीं है, लक्ष्य के प्रति कोई गंभीरता नहीं है।
हृदय से धारणा जुदा हो गई, धर्म से धारणा विदा हो गई, अध्यात्म से आस्था विदा हो गई, बचा क्या? कुछ भी तो नहीं। आज का इंसान करोड़ों के ढेर लेकर के बैठा है, सुख सुविधाओं के अंबार लेकर के बैठा है, बड़ी बड़ी इमारतें लेकर के बैठा है, पर भावनात्मक रूप से तो रिक्तता लेकर के बैठा है।
सच में।
नौ मंजिला का मकान बना करके बैठा है, पर परिवार को तो भुला करके बैठा है। वायु से चंद्रमा पर जाने का यान बना करके बैठा है, पर मां को तो भुला करके बैठा है। यूएस की डिग्री लेकर के बैठा है, पर कॉमन सेंस तो भुला करके बैठा है। <laughs> बड़े बड़े अस्पताल लेकर के बैठा है, पर सेहत तो गंवा करके बैठा है। जनसंख्या बढ़ा करके बैठा है, पर मानवता को तो गंवा करके बैठा है। ये आज का इंसान है। और यकीन मानिए, यदि ये मानवता, ये इंसान, ये आम जनमानस, ये जीवन और ये दुनिया यदि ऐसे ही चलती रही तो हम अपने बच्चों के लिए शमशान घाट के अतिरिक्त और कुछ भी छोड़ के नहीं जाएंगे, कुछ भी नहीं। इतना बड़ा संकट है इस दुनिया में, इतना बड़ा संकट हम कल्पना नहीं कर सकते। वैचारिक संकट है। आने वाले समय में सब चीजें उजागर होंगी। पैसा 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 पैसा, कमाना है पैसा। वेद कह रहा है वयम श्याम पतयो रईणाम, हम सब धन ऐश्वर्यों के स्वामी हों। वेद नहीं कह रहा कि फटे हुए कपड़े पहनो, दीन दुखी गरीब बन करके रहो, दरिद्र रहो, भिखारी बन के रहो, मांग के खाओ, नहीं। वयम श्याम पतयो रईणाम, धन ऐश्वर्यों के स्वामी बनो, लेकिन नीति पर चल के हो, चलते हुए, वैल्यूज को मानते हुए, ना कि दूध बेचने से मतलब है, डेयरी चलाने से मतलब है, पैसा कमाने से मतलब है, भले ही यूरिया मिला करके बेच दूं, ये ना सोचूं कि मेरे घर में भी बच्चा है, यदि ये यूरिया मिला हुआ दूध मेरा बच्चा पी लेगा तो उसकी आंतें कट जाएंगी।
वैल्यूज को मत खो। उसके बाद भले कसाई खाने में जाए,
ये ना सोचते हुए इसकी आ, इसकी आंतें कट जाएं, इसके बच्चे की आंतें कट जाएं, बस मेरे जेब में पैसा आना चाहिए। इंजेक्शन लगा करके सब्जी ये खा ले, चाहे फिर ये मर ही क्यों ना जाए, मुझे तो पैसे से मतलब है। ऐसा पैसा कहाँ निकलेगा, कहाँ निकलेगा?
घर पे ही निकलता है, अपने ही शरीर में निकलता है।
अवश्य अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। भोगना तो पड़ेगा। तुम सोचते हो कि जितने मर्जी दुनिया के पाप कर लेंगे और उसके बाद कटरा में जम्मू की माँ वैष्णो देवी की यात्रा पैदल कराएंगे तो ये सब पाप कट जाएंगे, सब झूठ है, सब धोखा है। महाकालेश्वर उज्जैन चले जाएंगे, अवंतिकापुरी चले जाएंगे, जगन्नाथपुरी चले जाएंगे, गंगा स्नान चले जाएंगे, चौरासी कोस की परिक्रमा कर लेंगे, गंगा सागर चले जाएंगे, चार धाम चले जाएंगे और सारे पापों को काट करके आ जाएंगे। ये कॉन्सेप्ट सबसे बड़ा झूठ, ढोंग, आडंबर और पाखंड पर खड़ा है। कोई ऐसा दुनिया का व्यक्ति नहीं है, स्वयं परमात्मा भी आ जाए तो भी आपको आपके कर्मों की सजा से नहीं बचा सकता, क्योंकि अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। गलत करोगे तो गलत मिलेगा। आम का पेड़ लगाओ और कोई दुनिया की ताकत नहीं है कि आम की जगह वो सेब का पेड़ निकल करके आ जाए। बबूल का पेड़ लगाओ और आम के फल खाओ, कोई दुनिया की ताकत नहीं कर सकती। इसलिए जैसा करोगे
अब ये भी हमारे वेदों में लिखा हुआ है, लेकिन बताया ऐसा गया है आम जनता को, आज के यूथ को, what you give you get back, law of karma west से आया है, ऐसा ही दिखाया गया है कि वेस्ट से आया, हमने भी ये सब सुना है, पर ये बाहर की किताबों से आया है।
हाँ हाँ। ये हाँ हाँ बाहर की वेदों में है, गीता में भगवान कह रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण स्वयं कह रहे हैं, दर्शन में आया, उपनिषदों में आया, जैसा करोगे वैसा पाओगे।
भाई अपने वेदों में है ये तो।
कबीर साहब बोल बोल के मर गए, थक गए, लोगों ने नहीं समझा। क्यों? क्योंकि हमको अमेरिका में ज्यादा इंटरेस्ट है। आयुर्स्मिन विद्यते इत्यायुर्वेदा, हमारे ऋषि कह कह के थक गए कि आयु को बढ़ाने वाली विद्या है आयुर्वेद। ये कोई गोली नहीं है पैरासीटामोल की कि आपको सिर में दर्द हुआ और बुखार आया, आपने खाई और आप ठीक हो गए। ये वो विद्या है कि आप ऐसा क्या करें कि बुखार आए ही ना, आप ऐसा क्या करें कि माइग्रेन हो ही ना। ये आयुर्वेद की वो विद्या है, आप ऐसा क्या करें कि आपका हार्ट कभी फेल हो ही ना, आप ऐसा क्या करें कि आपका कोलेस्ट्रॉल कभी बढ़े ही ना।
हम्म।
आयुर अस्मिन विद्यते इत्यायुर्वेदा, आयु को बढ़ाने वाली विद्या को आयुर्वेद कहते हैं। ये आयुर्वेद का कॉन्सेप्ट है। हमारे ऋषि कह कह के थक गए, बागवट कह के थक गए, निघंटू कह करके थक गए, हमारे नाना प्रकार के ऋषि कह करके थक गए, पतंजलि कह के थक गए, लेकिन हमने नहीं माना। लेकिन अमेरिका ने कहा आयुर्वेदा, तो हमने झक मार के माना आयुर्वेदा। आयुर्वेद कोई कह रहा था नहीं मान रहे थे, योग कोई कह रहा था नहीं मान रहे थे। जब उन्होंने कहा योगा, तो योगा को तुरंत माना, योग नहीं माना, योगा माना।
योग नहीं माना, योगा माना।
अंग्रेजी को तो तुरंत खींचते हैं।
सच में।
और यही कारण था कि मैं, मैंने कहा चलो तुम्हें अंग्रेजों से ही सीखना है ना, तुमको विदेशियों से ही सीखना है ना, तो ठीक है हम अंग्रेजों से ही बात करेंगे, विदेशियों से ही बात करेंगे, लेकिन उनसे बात करेंगे कि जो तुम्हारे sanatan dharma को फॉलो करते हैं, जिस हिंदी को तुमने कोने में टांग दिया है, जिस संस्कृति को तुम हीनता की दृष्टि से देखते हो, वो अंग्रेज इस संस्कृत भाषा पर भारत में आके शोध करते हैं।
तो अंग्रेजों से ही सुनवाता हूँ। हम्म। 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 शोध करते हैं।
चलो इनसे सुनो और संस्कृत भाषा में ही सुनो। तब लोगों ने कहा, हो even Americans can speak Sanskrit, how how this is possible, this is some kind of miracle.
And we don't.
लोग कोई आंख खुल गए, लोगों ने मुझे मेल लिखा, बोला भैया जीवन गुजार दिया कनाडा में, लेकिन आज आंखें खुल गई, अब बस बहुत जल्द यहाँ सब छोड़ छाड़ करके भारत अपनी भूमि पर आ रहा हूं, अपनी भूमि, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। लक्ष्मण से कहा श्री राम ने कि स्वर्णमयी लंका न रोचते मम, मुझे ये स्वर्णमयी लंका आकर्षित नहीं करती, जननी जन्मभूमि, ये जो मातृभूमि है वहां जाना है, हमें क्या करना है, विभीषण तुम संभालो।
विभीषण को दे दिया राज। और भारत में लोगों ने क्या करा? कब्जा, इसको हटाओ इसको बनाओ। भारत में आकर के भारत ने कभी भी अपनी सीमाओं का अतिक्रमण नहीं किया, उल्टा भारत की सीमाएं हमेशा से संकुचित हुई। हम इधर तिब्बत तिब्बत तक थे, म्यांमार हमारा था, नेपाल हमारा था, कश्मीर हमारा था, अफगानिस्तान तक हमारा था, ये पाकिस्तान जो चला गया ये भी हमारा था, भूटान भी हमारा था, इधर बांग्लादेश हमारा था, सब छट गया।
पूरा आर्यव्रत था,
हमने कभी किसी की दूसरे की भूमि पर कब्जा नहीं करा, उल्टा अपनी जो भूमि थी दे दिया, दे दिया, और बाहर से आकर के लोगों ने भूमि पर कब्जा किया।
उसको सिर्फ लुटाया है। <laughs>
ये भारत की सौम्यता, सरलता, विनम्रता ही तो है। लेकिन अत्यधिक विनम्रता, अत्यधिक सौम्यता, अत्यधिक सरलता, ये कायरता होती है, कायरता।
ये भी नुकसानदेह है। बिल्कुल सही है, अब जगना पड़ेगा। और आज का जो ये पॉडकास्ट है, मैं सच में गौतम भाई, I you earned a new fan.
बिल्कुल। अरे
बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। आज तक मैं कभी भी ऐसे स्पेल बाउंड नहीं हुआ था कि मतलब मैं सुने जा रहा हूँ, सुने जा रहा हूँ, और मुझे ऐसा लगता है आज के व्यूअर्स को भी बहुत मज़ा आया होगा। तो लेकिन लेकिन हमें <laughs> किसी ना किसी टाइम पे, हाँ, समय की सीमा का वो करना पड़ेगा।
समय समय की सीमा है।
तो मैं मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं किस तरह से आप सबके साथ ये व्यक्त करूं या फिर अपनी फीलिंग्स को शेयर करूं, बट आप जो भी फील कर रहे हो वो ज़रूर आप गौतम भाई से कनेक्ट करके बताना आपने क्या सीखा है, या फिर आप कमेंट करके बता सकते हो इसके अंदर। और अगर आप चाहते हो कि आपके कुछ सवाल हैं, आप, आप भी कहीं कंफ्यूज्ड हो और आप कुछ जानना चाहते हो, आप ज़रूर कमेंट करके बताना। हम कोशिश करेंगे गौतम भाई को एक बार और पार्ट टू के अंदर बुलाया जाए, ठीक है। और लिटरली आप जो काम कर रहे हैं, मैं किसी भी तरह से, किसी भी तरह से आपका सहयोग अगर कर सकता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होगी।
धन्यवाद, बहुत आभार।
Thank you so much, thank you, thank you.